गुड मॉर्निंग। <clears throat> तो हम लोगों ने लास्ट क्लास में जुडिशरी देखना स्टार्ट किया था और जुडिशरी में हम लोगों ने देखना स्टार्ट किया था कि न्यायपालिका के क्या, सुप्रीम कोर्ट के क्या ज्यूरिसडिक्शन है। तो सुप्रीम कोर्ट के ज्यूरिसडिक्शन में हमने देखा था पहले जो ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन है उनके आर्टिकल 131 के थ्रू, जिसमें ये बताया गया है कि अगर कोई फेडरल डिस्प्यूट्स होते हैं, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के बीच कोई डिस्प्यूट होता है या दो स्टेट के बीच में आपस में कोई डिस्प्यूट होता है, तो इस तरीके के मैटर्स जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट में डायरेक्टली हियर किए जाते हैं, वहाँ पर इन मामलों को लाया जाता है। ऐसे जो मैटर होते हैं ये आ, केवल और केवल सुप्रीम कोर्ट के ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन में आते हैं, यानी ये सुप्रीम कोर्ट का एक्सक्लूसिव पावर है जो अदर किसी भी कोर्ट को पावर मिला हुआ नहीं है। यानी फेडरल डिस्प्यूट से रिलेटेड जो मैटर्स हैं, जो केसेस हैं, वो हाई कोर्ट या सबॉर्डिनेट कोर्ट में रेज नहीं किए जा सकते हैं, वे केवल सुप्रीम कोर्ट में ही उठाए जाते हैं। तो पहला तो सबसे इंपॉर्टेंट था कि एक चीज ये वहाँ पर समझना था। फिर हम लोगों ने देखना स्टार्ट किया था कि जो ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन है उसके कुछ एक्सेप्शन भी हैं, अपवाद भी हैं। और इसमें हमने कहा था कि जो प्री कॉन्स्टिट्यूशनल जो यहाँ पर लॉ हैं या कन्वेंशन थे या कॉन्ट्रैक्ट थे, तो अगर उनसे रिलेटेड एसोसिएटेड कोई इशू है तो वो फिर ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन के दायरे में नहीं आता है। यानी संविधान पूर्व के जो समझौते, करार, संविदा समय हैं, वे यहाँ पर इसके दायरे में नहीं आते हैं आरंभिक क्षेत्राधिकार के। दूसरा हमने कहा फाइनेंस कमीशन के रिकमेंडेशन भी सुप्रीम कोर्ट के ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन में नहीं आते हैं। और तीसरा हमने कहा था कि inter state river water dispute से रिलेटेड मैटर भी सुप्रीम कोर्ट के वह दायरे में नहीं आते हैं, ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन में नहीं आते हैं। फिर हम लोगों ने appellate jurisdiction of Supreme Court देखना स्टार्ट किया। हमने कहा तीन तरीके का अपील जो है वहाँ पर किया जाता है। कॉन्स्टिट्यूशनल, मान लीजिए कोई ऐसा मैटर हो जिसमें कॉन्स्टिट्यूशन के किसी आर्टिकल के इंटरप्रिटेशन की जरूरत हो, तो ऐसे जो मामले होते हैं हाई कोर्ट जब अपना डिसीजन किसी इशू पर देता है तो उसके बाद वह आर्टिकल 134 ए के थ्रू एक सर्टिफिकेट देता है कि ये मामला ऐसा है जिस पर सुप्रीम कोर्ट को सुनना चाहिए या सुप्रीम कोर्ट को इसका इंटरप्रिटेशन करना चाहिए, इसमें जो कॉन्स्टिट्यूशनल ऐसे इश्यूज इन्वॉल्व हैं। तो आर्टिकल 132 के तहत संवैधानिक मामलों में उच्च न्यायालय से सर्वोच्च न्यायालय में अपील किया जा सकता है। दूसरा हमने सिविल मैटर में भी देखा था कि जो अपीलेट ज्यूरिसडिक्शन सुप्रीम कोर्ट का है, उच्च न्यायालय दीवानी मामलों में जो निर्णय देता है अगर वह उस पर यह सर्टिफिकेट दे देता है कि यह ऐसा विषय है जहां कानून का ऐसा मुद्दा जो है निहित है कि जिस पर सुप्रीम कोर्ट को सुनवाई करनी चाहिए, तो हाई कोर्ट से अपील सुप्रीम कोर्ट हो सकती है, अदरवाइज नहीं हो सकती है। और तीसरा हमने कहा क्रिमिनल जो मैटर है उनमें अपील। वहां पर हमने कहा था कि वैसे तो हाई कोर्ट के सर्टिफिकेट को लेकर आप क्रिमिनल मैटर्स में सुप्रीम कोर्ट में अपील कर सकते हैं, लेकिन कुछ एकाध केसेस ऐसे हैं जहां पर आपको हाई कोर्ट के सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है, हाई कोर्ट के डिसीजन के बाद आप सीधे सुप्रीम कोर्ट में अपील कर सकते हैं। हमने कहा ऐसे मैटर क्या है, और हमने कहा कि अगर यह देखा जाए कि सबऑर्डिनेट कोर्ट ने किसी को कन्विक्शन फ्री डिक्लेयर किया था, किसी को दोष मुक्त घोषित किया था, और हाई कोर्ट ने उस मामले में उसे कन्विक्टेड डिक्लेयर करके डेथ सेंटेंस दे दिया हो, तो ऐसे मैटर में कोई सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है, सीधे सुप्रीम कोर्ट चला जाएगा। दूसरा कि अगर हाई कोर्ट ने सबऑर्डिनेट कोर्ट में कोई मामला चल रहा है, अभी डिसीजन नहीं आया था, सबऑर्डिनेट कोर्ट के किसी मैटर को अपने पास बुला लिया और वहां पर डिसीजन देते हुए जो भी एक्यूज्ड पर्सन था उसे कन्विक्टेड बोला और वहां पर डेथ सेंटेंस दे दिया, तो एक तरीका ये। बाद में इसमें कुछ संशोधन किया गया कि केवल डेथ सेंटेंस वाले मैटर ही नहीं, अगर वहां पर हाई कोर्ट किसी को लाइफ सेंटेंस या 10 साल तक की सजा देता है तो ऐसे मैटर में भी विदाउट सर्टिफिकेट आप सुप्रीम कोर्ट में अपील कर सकते हैं। तो ये तीन किस्म के जो अपील हैं इन पर हमने बात किया था। एक चौथा भी तरीका है, लास्ट क्लास में हम लोगों ने इस पर भी बात किया था, special leave to appeal by the Supreme Court. ये इसलिए अनोखा है क्योंकि हमारे यहाँ पर जो एक रेगुलर जो प्रैक्टिस है वो आर्टिकल 132, 33, 34 का है। सिविल, क्रिमिनल या कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर में अपील करने का तरीका बिल्कुल फिक्स है। हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट जाएगा, इंटीग्रेटेड जुडिशरी अपने यहाँ है। ऐसा नहीं होगा कि सबऑर्डिनेट कोर्ट में मैटर ले गए और वहीं से सीधे आप सुप्रीम कोर्ट चले गए, नहीं, सबऑर्डिनेट कोर्ट में मैटर जाएगा, हाई कोर्ट में उसके बाद अपील होगी, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में अपील होगी। लेकिन स्पेशल लीव जो है एक विशेष इजाजत सुप्रीम कोर्ट से मिलती है और वहां पर आप अपने मामले को लेकर चाहे किसी भी न्यायालय में हो, हाई कोर्ट में, सबऑर्डिनेट कोर्ट में, ट्रिब्यूनल में, कहीं भी कोई भी मामला चल रहा है, आप उस मामले को सीधे सुप्रीम कोर्ट में अपील के लिए वहां पर पिटीशन कर सकते हैं और सुप्रीम कोर्ट उसे अलाउ कर सकता है। इसे स्पेशल लीव टू अपील कहते हैं, जो सुप्रीम कोर्ट के थ्रू दिया जाता है। आर्टिकल 136 में इसका प्रोविजन है और यहां पर बोला गया है कि यह सुप्रीम कोर्ट का डिस्क्रिप्शन है। पहली चीज जो यहां पर समझना है, यह सर्वोच्च न्यायालय का विवेकाधिकार है, यह उस पर निर्भर करता है, यह कोई रेगुलर प्रैक्टिस नहीं है, यानी यह आपका अधिकार नहीं है नागरिकों का कि कोई वह मामला लेकर जाए और कहे सुप्रीम कोर्ट से कि आप स्पेशल लीव करिए। तो ये जो है यहां पर सुप्रीम कोर्ट का डिस्क्रिप्शन होगा कि उसे एसएलपी के रूप में एक्सेप्ट करना या न करना।
तो यहाँ पर its discretion grant special leave to appeal from any judgment, decree, determination, sentence और order in any cause और matter passed or made by any court. यहाँ ध्यान देने वाली चीज है, किसी भी न्यायालय के द्वारा कोई भी निर्णय दिया गया हो, डिग्री दिया गया हो, डिटर्मिनेशन दिया गया हो, सेंटेंस या ऑर्डर दिया गया हो, या किसी ट्रिब्यूनल के द्वारा दिया गया हो भारत के क्षेत्र में, तो आप ऐसे मामलों में सुप्रीम कोर्ट में आप स्पेशल लीव पिटीशन दायर कर सकते हैं। और यहाँ पर फिर बोल रहे हैं एनी कोर्ट और ट्रिब्यूनल का मतलब केवल हाई कोर्ट नहीं, सबऑर्डिनेट कोर्ट या कोई भी ट्रिब्यूनल हो सकता है। लेकिन यहीं पर एक चीज और बोला गया है कि यह जो यहाँ पर आपका स्पेशल लीव पिटीशन है, यह आर्म्ड फोर्सेस ट्रिब्यूनल पर अप्लाई नहीं होता है, यह एक्सेप्शन है। यानी विशेष इजाजत याचिकाएँ सशस्त्र न्यायाधिकरण के द्वारा नहीं दी जा सकती हैं। उनके, उनके द्वारा जो निर्णय हैं उनके अगेंस्ट, सशस्त्र न्यायालय के निर्णयों के विरुद्ध सुप्रीम कोर्ट में स्पेशल लीव पिटीशन दायर नहीं किया जा सकता है। क्लियर है? अब आइए एक और महत्वपूर्ण चीज की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। आर्टिकल 137 में बोला गया है रिव्यूज ऑफ जजमेंट और orders by the Supreme Court, यानी कि जो यहाँ पर इसकी रिवाइजरी जुरिस्डिक्शन है, समीक्षा करने की इसकी क्षमता है, तो यह रिव्यू कर सकता है अपने जजमेंट को। अब एक चीज और यहीं पर क्लियर समझिएगा, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं जुडिशियल रिव्यू वर्ड नहीं यूज किया गया है, न्यायिक समीक्षा शब्द इस्तेमाल नहीं किया गया है, और आर्टिकल 137 न्यायिक समीक्षा नहीं है। जुडिशियल रिव्यू का मतलब होता है जुडिशरी वह एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर के एक्शन के कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी को एग्जामिन करना, तो वो एक अलग कंसेप्ट है। यहाँ पर जज सुप्रीम कोर्ट ने जो अपना जजमेंट दिया है, क्या वह अपने जजमेंट को रिव्यू कर सकती है, क्या उसकी समीक्षा कर सकती है? तो यहाँ पर बोला गया है power to review any judgment pronounced और ऑर्डर मेड बाय it. अगर सर्वोच्च न्यायालय द्वारा कोई भी निर्णय दिया गया है तो उस निर्णय को यहाँ पर वह फिर से जो है समीक्षा कर सकता है। लेकिन इसके प्रोसीजर के बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं। अगर कोई भी मामला सर्वोच्च न्यायालय के पास आता है तो सर्वोच्च न्यायालय एक बार उस मामले पर अपना निर्णय देता है, जजमेंट देता है। जजमेंट के बाद पॉसिबल है कि कुछ नए एविडेंस, कोई नए फैक्ट्स वहाँ पर केस में आ जाए। अगर ऐसा हो गया है तो यह जरूरी है कि उस केस को फिर से रीओपन किया जाए और सुप्रीम कोर्ट अपने डिसीजन को रिव्यू करे, अपने जजमेंट को रिव्यू करे। लेकिन अगर रिव्यू करने के बाद, रिव्यू पिटीशन को एक्सेप्ट करने के बाद फिर कोई तीसरी बार जो है कोशिश करे कि नहीं नहीं कोई नया फैक्ट, नया मैटर आया है और सुप्रीम कोर्ट उसे एक्सेप्ट कर ले, तो ये ट्रेडिशन था कि आज तक ये चीजें नहीं मानी जा रही थी।
यानी अगर आप कोई मामला लेकर कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में जाएँगे तो आपके पास दो ऑप्शन, फर्स्ट साइड जो वहाँ पर जजमेंट आएगा सुप्रीम कोर्ट का और सेकंड राउंड में रिव्यू पिटीशन, यानी आप समीक्षा याचिका लेकर जाएँगे। तो पहला आपका ओरिजिनल जो पिटीशन होगा और दूसरा रिव्यू पिटीशन पर जो सुप्रीम कोर्ट वहाँ पर ऑर्डर देगी, जजमेंट देगी। लेकिन यह भी माना जाता रहा कि एक्सट्रीम केसेस में सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खुला रहना चाहिए। मतलब ये नियम अगर हमने बना दिया कि सर्वोच्च न्यायालय केवल एक बार निर्णय देगा और दूसरी बार समीक्षा करेगा और सट वह क्लोज हो जाएगा, वो केस वहाँ पर अब आगे नहीं देखा जाएगा। तो इससे मान लीजिए कि कभी कोई ऐसे एविडेंस अचानक आ गए जो अब तक नहीं देखे गए थे और पूरे केस का जो है डायरेक्शन वो चेंज कर सकते हैं, तो सुप्रीम कोर्ट क्या अपने प्रोसीजर, अपने लॉ से वो बंधा रहेगा। इसी चीज को लेकर वर्ष 2002 में 2002 में यानी 2002 में एक बड़ा चर्चित केस आया जिसको हम अशोक हुर्रा वर्सेस रूपा हुर्रा केस कहते हैं। अशोक हुर्रा वर्सेस रूपा हुर्रा केस में सुप्रीम कोर्ट ने एक नया कंसेप्ट, बड़ा इनोवेटिव कंसेप्ट दिया जिसे हम क्यूरेटिव पिटीशन कहते हैं, यानी उपचारात्मक याचिका, क्यूरेटिव पिटीशन। क्यूरेटिव पिटीशन का पर्पस ये था कि अगर सुप्रीम कोर्ट अपना डिसीजन फर्स्ट टर्म में, फर्स्ट चांस में दे देती है, फिर रिव्यू पिटीशन भी कर लेती है, तो after review petition curative petition last option आपके पास होगा, लास्ट रिजॉर्ट आपके पास होगा, जहाँ पर आप अपने मामले को रिकंसिडर करा सकते हैं सुप्रीम कोर्ट से। तो क्यूरेटिव पिटीशन तब इस्तेमाल किया जाता है जब रिव्यू पिटीशन कंप्लीट हो चुका रहता है। ये उपचारात्मक याचिका होती है। क्यूरेटिव पिटीशन कोई भी इंसान जब वहाँ पर फाइल करता है तो जिस जज ने या जिस बेंच ने पहले उस केस में डिसीजन दिया था, अगर उनमें कोई अभी एक्टिंग जज हैं तो उनको वहाँ पर रखा जाएगा, तीन नए जजेस को वहाँ उनके साथ बिठाया जाएगा और क्यूरेटिव पिटीशन पर वह कंसीडर किया जाएगा कि ये याचिका एक्सेप्ट करने लायक है या नहीं, और उसके बाद उसको रिजेक्ट कर दिया जाता है। जैसे आपने निर्भया केस में देखा कि वहाँ पर पहले तो डिसीजन आया डेथ सेंटेंस का, फिर वहाँ पर उन्होंने कोशिश किया कि रिव्यू पिटीशन डाला कि आप इसकी समीक्षा करिए, यहाँ पर रिव्यू पिटीशन को कैंसिल कर दिया गया। कोर्ट ने कहा बिल्कुल क्लियर है, इसमें कहीं कोई और डिसीजन चेंज करने की जरूरत नहीं है। फिर क्यूरेटिव पिटीशन भी दायर किया गया, उसको भी कैंसिल कर दिया गया। तो कुल मिलाकर यहाँ पर जो है ये तीन ऑप्शन होते हैं। पहले बार में तो आएगा डिसीजन, दूसरा है आपका रिव्यू पिटीशन और तीसरा है क्यूरेटिव पिटीशन। क्लियर है?
तो ये आर्टिकल 137 से रिलेटेड यहाँ पर है। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट जो और जुरिस्डिक्शन इनका है उसकी तरफ चलते हैं। 143 जो आर्टिकल है, power of president to consult Supreme Court, ये सुप्रीम कोर्ट के एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन को बताता है। और एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन का मतलब यहाँ पर क्या है कि सर्वोच्च न्यायालय से जो है यहाँ पर वह राय लिया जाता है, कंसल्ट किया जाता है। कौन कंसल्ट करता है सुप्रीम कोर्ट से? प्रेसिडेंट करते हैं। आपको भी मालूम होना चाहिए कि एग्जीक्यूटिव हेड होने के नाते, कॉन्स्टिट्यूशनल हेड ऑफ इंडिया होने के नाते, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो है वो हर एक काम के लिए वहाँ पर रिस्पॉन्सिबल है, उनके नाम से ही हर एक काम हो रहा है। ऐसे में वो चाहते हैं कि कोई भी अगर काम हो, यानी कोई लॉ बने या कोई लॉ का एग्जीक्यूशन होना है, तो वह कॉन्स्टिट्यूशनली हो, वहाँ पर सब कुछ सही तरीके से हो। कई बार गवर्नमेंट के सामने डायलमा आ जाती है। गवर्नमेंट के सामने डायलमा ये आ जाता है कि कॉन्स्टिट्यूशन उस मुद्दे पर बहुत ज्यादा क्लियर कुछ नहीं कह रहा है, उसके लैंग्वेज बहुत ही एम्बिग्यूटी वाले हैं और उसे एक्शन लेना है एक ऐसे सब्जेक्ट पर जिसमें कॉन्स्टिट्यूशन में क्लियरिटी नहीं है। तो ऐसे मामलों में क्या गवर्नमेंट क्या कर सकती है, एक बड़ा यहाँ पर डायलमा उसके पास रहता है। तो वहाँ पर पूछ लिया जाता है सुप्रीम कोर्ट से। जैसे हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ये बताया गया है कि अपने टेरिटरी ऑफ इंडिया में कोई भी अगर वहाँ पर टेरिटरी को जो है कम ज्यादा करना है, किसी स्टेट को फॉर्म करना है, किसी नए स्टेट को बनाना है, तो क्या है प्रोसेस वो सब बताया गया है। लेकिन कहीं पर भी ये नहीं लिखा गया था कि अगर कोई फॉरेन कंट्री है और हमें उसे अपना लैंड असाइन करना है, उसे अपना लैंड देना है, तो उसके लिए क्या प्रोविजन होना चाहिए, कैसे किया जा सकता है, किया भी जा सकता है या नहीं किया जा सकता है। तो ऐसे जब मामले आते हैं जहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत ज्यादा क्लियरिटी नहीं है, तो प्रेसिडेंट कंसल्ट करते हैं सुप्रीम कोर्ट से। सुप्रीम कोर्ट वह कंसल्टेशन के प्रोसेस में शुरुआत में ही मना कर सकता है, रिजेक्ट कर सकता है कि भाई ऐसा है कि हम इस मामले में कोई कंसल्ट आपको नहीं कर सकते, नहीं दे सकते। वजह क्या होती है, कई बार प्रेसिडेंट ऐसे इश्यूज पर भी जो है राय मांगते हैं जो बहुत ही पॉलिटिकल इन नेचर है, डिस्प्यूटेड है और जिस पर जो है जो पार्टी जो है बिहेवियर से जुड़ा हुआ है। जैसे अयोध्या जब में बाबरी मॉस्क्यू का जो है डिमोलिशन हुआ था तब भी वहाँ पर बोल पूछा गया, गोधरा जब राइट्स हुए थे तब भी पूछा गया था। ऐसे सिचुएशन में वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट कई बार इस तरीके के पॉलिटिकल इशू से वह बचने की कोशिश करती है, क्योंकि इनका कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू जो है कोई सोल्यूशन नहीं है, इनका पॉलिटिकल सोल्यूशन ही होता है। तो सुप्रीम कोर्ट चाहे तो प्रेसिडेंट के को मना कर सकती है कंसल्ट देने से। दूसरा कि अगर सुप्रीम कोर्ट वहाँ पर उनको कोई परामर्श देती है तो ऐसी स्थिति में प्रेसिडेंट के लिए भी ये बाइंडिंग नहीं है कि वो आफ्टर कंसल्टेशन जो है उसी कंसल्ट के अकॉर्डिंग जो है वो कोई काम करे। प्रेसिडेंट अपने मन से भी, मतलब आ गया परामर्श, चलो ठीक है, अपने मन से काम करेंगे, लेकिन जरूरी नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट की बातें माने ही जाएँ। तो प्रेसिडेंट सुप्रीम कोर्ट से कंसल्ट कर सकते हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट वहाँ पर ऐसा करने से रिजेक्ट कर सकती है। सुप्रीम कोर्ट अगर कोई वहाँ ओपिनियन देती है तो प्रेसिडेंट उसे एक्सेप्ट भी कर सकते हैं, रिजेक्ट भी कर सकते हैं। हालाँकि आर्टिकल 143 में एक एक्सेप्शन भी है और वो ये कहता है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन के पहले के कॉन्ट्रैक्ट थे, कन्वेंशन थे, वो चीजें जो आर्टिकल 131 में हमने देखा था एक्सेप्शन था, वहाँ पर बोला गया है कि अगर संविधान के पूर्व के समझौते करार प्रसंविदा हैं और उस पर राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श मांग रहा है तो सर्वोच्च न्यायालय को ऐसा परामर्श देना बाध्यकारी है, यानी सर्वोच्च न्यायालय को इस तरीके का परामर्श देना ही देना पड़ेगा। क्लियर है? तो ये आर्टिकल 143 यह एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन के रूप में आता है। अब जो एक और इंपॉर्टेंट यहाँ पर, अ, जो हमारा आर्टिकल है या जुरिस्डिक्शन है वो आर्टिकल 129 है, जो सुप्रीम कोर्ट को Supreme Court to be a court of record के रूप में बताता है। कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड का मतलब यहाँ पर क्या है, इसको पहले एक बार समझते हैं। कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड यानी अभिलेख न्यायालय, अनुच्छेद 129। ये अभिलेख न्यायालय या कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड क्या होता है, थोड़ा इसको देखने की, समझने की कोशिश कीजिए। कहा गया है कि Supreme Court shall be a court of record and shall have all the powers of such a court including the power to punish for contempt of itself. मतलब यह एक अभिलेख न्यायालय होगा और अभिलेख न्यायालय को जो शक्तियाँ होती हैं अवमानना सहित, वो सारी शक्तियाँ सर्वोच्च न्यायालय के पास होंगी। अब पहली चीज समझते हैं इसका कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड होने का मतलब क्या है। मतलब सुप्रीम कोर्ट की जितनी भी प्रोसीडिंग्स हैं, जो जजमेंट्स हैं, वो सब रिकॉर्ड के रूप में रखे जाते हैं। सुप्रीम कोर्ट का जो भी डिसीजन है वो एक रिकॉर्ड के रूप में रखा जाता है। क्यों रखा जाता है उसको? हर एक मामला तो अलग होता है, कल को कोई और दूसरा मामला आएगा तो क्या वही डिसीजन फिर सुनाया जाएगा? नहीं। रिकॉर्ड के रूप में इसलिए रखा जाता है या परपीचुअल मेमोरी के रूप में, शाश्वत स्मृतियों के रूप में रखा जाता है कि फ्यूचर में आने वाले केसेस के लिए वह लीगल रेफरेंस के रूप में होंगे, यानी वो विधिक संदर्भ के रूप में होते हैं। अगर कोई भी एक तरीके का मामला आया और उस पर डिसीजन सुप्रीम कोर्ट ने दे दिया, मान लीजिए अभी राज कुंद्रा और, अ, शिल्पा शेट्टी का मामला चल रहा है और हो सकता है कि ऐसे, अ, एक्टिविटीज करने वाले या पोर्नोग्राफी में इन्वॉल्व जो हैं बहुत से लोग हो, तो सुप्रीम कोर्ट का एक अगर वो डिसीजन आया इन लोगों के ऊपर, तो आगे के लिए इस तरीके की एक्टिविटीज में इंगेज जितने लोग हैं वह सबके लिए एक लीगल रेफरेंस बन जाएगा और जब भी मामला उनके अगेंस्ट चलेगा तो वह फ्रेश मैटर जरूर होगा, लेकिन उसमें लीगल रेफरेंस इस केस का रहेगा। ये एक नजीर के रूप में होता है भविष्य के मामलों के लिए अगर सर्वोच्च न्यायालय कोई निर्णय देता है, इसलिए इसके निर्णयों को अभिलेख के रूप में, रिकॉर्ड के रूप में, साक्ष्य के रूप में वह इकट्ठा करके रखा जाता है। इसलिए यह अभिलेख न्यायालय होता। अभिलेख न्यायालय का मतलब, अ, एक तरीके से यह है कि इसके जो भी लीगल जो, अ, जो रेफरेंसेस हैं वो कोई भी कोर्ट रिजेक्ट नहीं कर सकता है। भारत में कोई भी न्यायालय जो है इसके खिलाफ नहीं जा सकता है। और ये बात केवल अनुच्छेद 129 में कही गई हो ऐसा नहीं है। आर्टिकल 141 यहां पर देखिए क्या कहता है, the law declared by the Supreme Court shall be binding on all courts within the territory of India. यानी जो सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय है वो केवल निर्णय नहीं है, वो एक कानून है और वो कानून सभी पर बाध्यकारी है। किस पर बाध्यकारी है? जितने भी यहां पर न्यायालय हैं, यानी उच्च न्यायालय हो, चाहे वह अधीनस्थ न्यायालय हो, चाहे वह ट्रिब्यूनल्स हो, सभी लोगों के लिए वो बाध्यकारी होते हैं। तो सर्वोच्च न्यायालय के कानून जो हैं, जो सर्वोच्च न्यायालय द्वारा घोषित विधि हैं, वह भारत के संपूर्ण राज्य क्षेत्र में सभी न्यायालयों के लिए बाध्यकारी होते हैं। तो ये एक अभिलेख न्यायालय है और अभिलेख न्यायालय होने की वजह से इसके पास अवमानना की शक्ति भी है, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट भी है। और कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट होता क्या है? कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट वैसे तो कॉन्स्टिट्यूशन में डिफाइन नहीं किया गया है, संविधान में कहीं पर भी न्यायिक अवमानना शब्द को डिफाइन नहीं किया गया। अनुच्छेद 129 में बोला गया है कि कंटेम्प्ट पर पनिश करने की पावर जो है वह सुप्रीम कोर्ट के पास है। तो यहां पर शुरुआती दौर में 1950 के बाद न्यायिक अवमानना डिफाइन नहीं थी, इस वजह से सुप्रीम कोर्ट डिस्क्रिशनरी तरीके से इसका इस्तेमाल करता था या विवेकाधिकार उस पर था, किसी को दंड दे रहा था, किसी को नहीं दे रहा था, कोई कानून नहीं था, कोई नियम नहीं था, स्पष्टता नहीं थी, सर्वोच्च न्यायालय के डिस्क्रिप्शन पर टिका हुआ मामला था। आगे <coughs> चलकर बड़ा डिबेट क्लियरिटी होनी चाहिए, क्या हम जुडिशियल टायरनी की तरफ, न्यायिक निरंकुशता की तरफ बढ़ना चाहते हैं? हमने न्यायपालिका के हाथ में ऐसा ताकत दे दिया है जो एंडलेस है, कहीं कुछ डिफाइन नहीं है, कुछ भी कर सकता है। तो 1971 में पार्लियामेंट ने इस पर एक एक्ट बनाया, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट, न्यायिक अवमानना अधिनियम 1971, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट 1971।
इस एक्ट में पहली बार कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट को दो रूपों में वह कैटेगराइज किया गया कि अगर कोई भी अगर जुडिशरी का सुप्रीम कोर्ट का कंटेम्प्ट करता है किसी भी कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड, और court of record supreme court भी है और court of record high court भी है, तो ये दोनों कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड है, सबऑर्डिनेट कोर्ट नहीं। तो अगर इन दोनों में किसी का भी कंटेम्प्ट किया जाता है तो कंटेम्प्ट दो तरीके से हो सकता है, एक सिविल कंटेम्प्ट और एक क्रिमिनल कंटेम्प्ट। सिविल जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है, दीवानी जो न्यायिक अवमानना है, उसका मतलब है विलफुल डिसऑनर, यानी जानबूझकर अगर हम न्यायपालिका के निर्णयों का अवहेलना करते हैं या निरादर करते हैं, तो विलफुल डिसऑनर करते हैं, तो ये सिविल जो है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट यहां पर होता है कि आपको मालूम है कि सर्वोच्च न्यायालय ने यह निर्णय दिया है, लेकिन आप जो है जानबूझकर उसको क्रिटिसाइज करते हैं, आप उसके बारे में गलत चीजें बोलते हैं, प्रचारित प्रसारित करते हैं, तो ये सिविल कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट यहां पर हो सकता है। जैसे प्रशांत भूषण जी ने कहा कि पिछले चार मुख्य न्यायाधीशों ने सरकार के पक्ष में निर्णय दिए। सर्वोच्च न्यायालय ने कहा इसके पक्ष में जो आपने बोला है, क्या यहां पर कोई फैक्ट फिगर है या केवल आपका ब्लाइंड गेस है? तो यहां पर क्योंकि आपके ब्लाइंड गेस से सुप्रीम कोर्ट का जो क्रेडिबिलिटी है वो कमजोर होता है, तो या तो फैक्ट फिगर दीजिए और या फिर आप कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के लिए जिम्मेदार माने जाएंगे। तो पहला है सिविल कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट, जहां पर जो है अगर वह न्यायपालिका जो है वह देखती है कि जानबूझकर उसके निर्णयों का, आदेश का, डिग्री का वह जो है वह डिसऑनर हुआ है, तो ऐसे मामले में सिविल कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट होता है। दूसरा क्रिमिनल कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट होता है, और criminal of criminal contempt of court का मतलब है जब कोई ऐसी चीज पब्लिश कर दी जाए या कोई ऐसा एक्ट किया जाए जिसकी वजह से अगर हम जुडिशरी की अथॉरिटी को लोअर करने की कोशिश करते हैं, यानी न्यायालय के प्राधिकार को नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं, हमारी कुछ बातों से, हमारे कुछ कार्यों से अगर जुडिशरी को, मान लीजिए जुडिशरी ने बोला कि ये जो जमीन है ये आपने कब्जा किया है, इसको आप कल तक छोड़ दीजिए और यहां पर पुलिस आएगी, और आप दबंग आदमी हैं, आप शाम तक वहीं पर आपने सब रखे हुए हैं, आपने कब्जा बनाए रखा अगले दिन भी, उसके अगले दिन भी, तो यहां पर न्यायालय के निर्णयों को आप जो है लागू होने से रोक रहे हैं और न्यायालय की जो अथॉरिटी है आप उसको नीचा दिखाने की क्या करते हैं, कोशिश करते हैं।
दूसरा कहा गया है अगर कोई भी जुडिशियल एक्शन है तो जुडिशियल एक्टिविटी में जो है, जुडिशियल प्रोसीडिंग में अगर आप कोई ऑब्स्टेकल क्रिएट करते हैं तो ऐसे कंडीशन में भी यह क्रिमिनल कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट होगा। और तीसरा, अगर जस्टिस एडमिनिस्ट्रेशन में ऑब्स्टेकल क्रिएट करते हैं, न्याय प्रशासन में आप अगर कोई बाधा उत्पन्न करते हैं, तो इन सब स्थितियों को आपराधिक अवमानना, न्यायिक अवमानना कहा जाता है। इसके लिए दंड देने का प्रावधान किया गया है और वह सुप्रीम कोर्ट के द्वारा वहां पर दिया जा सकता है। एक और महत्वपूर्ण चीज जो यहां पर है वो ये है कि जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट 1971 है उसने कहा था कि न्यायिक अवमानना पर न्यायालय दंड देगी और न्यायालय के खिलाफ अगर कोई आदमी काम करता है तो उसे यह दंड दिया जाएगा। लेकिन अगर कोई न्यायालय के अगेंस्ट फेयर क्रिटिसिज्म करता है, यानी निष्पक्ष आलोचना करता है, तो वहां पर यह जो है कंटेम्प्ट नहीं माना जाएगा। लेकिन ये फेयर क्रिटिसिज्म क्या है, ये जुडिशरी ने कहा हम देखेंगे अपने विवेक से, यहां पर होगा। तो ये भी बड़ा वेग सा था। 2006 में ये इसमें चेंज लाया गया और कहा गया कि जो यहां पर, अ, ट्रू फैक्ट होंगे, यानी सत्य, सच्चे जो तथ्य होंगे, उन पर आधारित फेयर क्रिटिसिज्म होना चाहिए। अगर जुडिशरी को क्रिटिसाइज करना है तो आपके पास ट्रू फैक्ट्स होने चाहिए, आपके पास सच्चे तथ्य होने चाहिए, तब आप वहां पर जो है वह कर सकते हैं। तो ये ट्रुथ को उन्होंने आधार बनाया। तो कुल मिलाकर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट क्या है, एक यहां पर क्लियरिटी होनी चाहिए। अब सुप्रीम कोर्ट के कुछ अदर जुरिस्डिक्शन के बारे में भी देखते हैं। सुप्रीम कोर्ट का एक जुरिस्डिक्शन आर्टिकल 142 में है, जो ये कहता है कि Supreme Court in the exercise of its jurisdiction may pass such decree और make such order as is necessary for doing complete justice. मतलब सर्वोच्च न्यायालय पूर्ण न्याय प्राप्त करने के लिए कोई भी डिग्री, कोई भी ऑर्डर जो उसे जरूरी लगे वो पास कर सकता है in any case or matter pending before it, and any decree so passed or order so made shall be enforceable throughout the territory of India in such manner as may be prescribed by or under any law made by Parliament, and until provision in that behalf is so made in such manner as the President may by order prescribe. तो यहां पर दो सब चीजें समझनी है। सर्वोच्च न्यायालय के पास एक बड़ी महत्वपूर्ण शक्ति है और वह है कि for complete, for doing complete justice, पूर्ण न्याय करने के लिए सर्वोच्च न्यायालय जो भी आवश्यक समझे वह निर्णय, आदेश, वहां डिग्री जारी कर सकता है। जो भी मतलब जो भी।
और यहीं पर सर्वोच्च न्यायालय का एक्टिविज्म असल मायने में आता है। आज सर्वोच्च न्यायालय बहुत ज्यादा ताकतवर अगर हुआ है तो आर्टिकल 142 का यहां पर वह सबसे बड़ा रोल है। सर्वोच्च न्यायालय ने मान लीजिए सुप्रीम कोर्ट ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से बोला कि ब्लैक मनी बाहर से जो लाने का प्रोविजन है उसको आप तेज क्यों नहीं करते हैं, आप क्यों नहीं पता लगाते हैं कि हम भारत का जो मनी है, ब्लैक मनी है, वो हाँ, भारतीयों का बाहर कितना है। तो भारत सरकार ने कहा ठीक है हम करते हैं। कुछ दिन हुआ, फिर सर्वोच्च न्यायालय ने पूछा, फिर डिले हुआ, फिर सर्वोच्च न्यायालय ने पूछा, फिर एक दिन आया कि सुप्रीम कोर्ट ने खुद उस पर एक एसआईटी गठित कर दी, यानी स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम गठित कर दिया। अब सवाल यहीं पर समझिएगा, स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम गठित करना यानी कमेटी जो है कोई भी अगर गठित की जा रही है, ये एक एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन है, यह काम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है, यह काम सुप्रीम कोर्ट का नहीं है, यह सेपरेशन ऑफ पावर के अगेंस्ट है। लेकिन जुडिशरी का क्या कहना है सुप्रीम कोर्ट का कि आर्टिकल 142 से हमको यह पावर मिला है, हमें कंप्लीट जस्टिस को अगर जो है इंश्योर करना है तो हमारे लिए यह जरूरी था कि हम एसआईटी का गठन करें। तो कई बार जो आप सुनते हैं कि सर्वोच्च न्यायालय इतना ताकतवर कैसे, ये तो न्यायपालिका का काम ही नहीं है, ये तो काम है विधायिका और कार्यपालिका का, तो असल में आर्टिकल 142 का वो सहारा लेती है। एक और इसका एग्जाम्पल, अयोध्या में राम टेम्पल जो इशू था उस पर जो वर्डिक्ट आया सुप्रीम कोर्ट का, बड़ा चौंकाने वाला, सरप्राइजिंग सा वहां पर रहा। सरप्राइजिंग क्यों रहा? एक तरफ राम मंदिर के लिए लैंड अलॉट किया गया, वहां पर दिया गया कि ये जो है जो राम जन्मभूमि है इस पर जो अधिकार है वह सुन्नी वक्फ बोर्ड का न होकर बल्कि रामलला ट्रस्ट का और बाकी लोगों का वहां पर है। तो चलिए ठीक है, डिसीजन ये टाइटल्स you था। असल में ये पूरी लड़ाई 1949 से जो चल रही थी वो ये था कि उस जमीन पर मालिकाना हक किसका होगा, वहां पर जो है जो हिंदू जो पार्टी है उनका या मुस्लिम पार्टी है उनका। तो ये टाइटल्स you था, एक जमीन को लेकर वहां पर विवाद यहां पर था। अब सवाल यह था कि जमीन का विवाद है तो जमीन एक के पास होगा, दूसरे के पास नहीं होगा। लेकिन जो दूसरा डिसीजन उसी में दिया गया, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इसके साथ साथ उन्होंने सरकार को आदेश दिया कि पांच एकड़ जमीन वह उपलब्ध कराई जाए मुस्लिम कम्युनिटी को और जहां पर मस्जिद बनाने की प्रक्रिया चालू की जाए। अब सवाल यह है कि अगर यह एक मामला था तो इस पर डिसीजन इनके या इनके फेवर में होता। ये पांच एकड़ अगर सर्वोच्च न्यायालय ने क्यों दिया है, तो ये आर्टिकल 142 की वजह से, फॉर डूइंग कंप्लीट जस्टिस सर्वोच्च न्यायालय ने इस चीज को कंसीडर किया कि बाबरी मस्जिद का विध्वंस हुआ था, किसी पुरानी चीज को विध्वंस करना आस्था के साथ खेलना ये सही नहीं था। तो उन्होंने वहाँ पर यह समझा कि अगर वह केवल राम मंदिर के पक्ष में निर्णय देते हैं तो यह मेजॉरिटी सेंटिमेंट के लिए तो ठीक है, लेकिन माइनॉरिटी सेंटिमेंट कहीं ना कहीं हर्ट होगा और उसके अंदर एक आइसोलेशन देश को लेकर, सिस्टम को लेकर वहाँ पर शुरू होगा। तो for doing complete justice Supreme Court ने ऐसा वहाँ पर डिसीजन दिया। तो पूर्ण न्याय देने के लिए सर्वोच्च न्यायालय कोई भी डिसीजन ले सकता है, लेकिन ये एक्सेप्शनल होना चाहिए, ये जनरल टर्म में नहीं होना चाहिए। और दूसरा, ये बोला गया है कि ऐसा क्या वो कर सकता है, ये पार्लियामेंट बाय लॉ डिसाइड कर सकती है, और अगर वो नहीं तो प्रेसिडेंट डिसाइड कर सकते हैं कि फॉर डूइंग कंप्लीट जस्टिस क्या क्या जो है आदेश जारी किए जा सकते हैं सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा। अब दूसरा चीज यहाँ पर जो हमें समझना है, सर्वोच्च न्यायालय जो है वो बहुत कुछ कर सकती है। वह आर्टिकल 142 में आपने देखा। अब इसी 142 में एक और चीज देखिए, Subject to the provisions of any law made in this behalf by Parliament, the Supreme Court shall, as respects the whole of the territory of India, पूरे भारत के लिए, have all and every power to make any order for the purpose of securing the attendance of any person, the discovery or production of any documents, or the investigation or punishment of any contempt of itself. सर्वोच्च न्यायालय देश के किसी भी हिस्से में किसी भी व्यक्ति को अपने सामने उपस्थित होने के लिए अटेंडेंस वो वहाँ पर आदेश जारी कर सकती है, और यह जरूरी है कि वो आना पड़ेगा। The discovery और प्रोडक्शन ऑफ एनी डॉक्यूमेंट्स, कोई भी डॉक्यूमेंट वो सरकार से मांग सकती है कि आप जो है ये डॉक्यूमेंट हमारे सामने लेकर आइए। किसी भी मैटर का इन्वेस्टिगेशन कर सकती है, आर्टिकल 142 से ही आया है इन्वेस्टिगेशन। वह किसी को पनिश कर सकती है, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट, ये भी यहीं पर है। तो कहने का मतलब है कि सर्वोच्च न्यायालय वह भारतीय राज्य क्षेत्र में किसी भी व्यक्ति को अपने सामने हाजिर करने के लिए, किसी भी डॉक्यूमेंट्स को अपने सामने प्रकट कराने के लिए, प्रोडक्ट, अ, प्रोड्यूस कराने के लिए, किसी की भी जाँच के लिए या जो है अपने अवमानना पर दंड देने के लिए कोई भी कार्य करने की शक्ति इसके पास होगी। ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय अनुच्छेद 142 में दो चीजें यहाँ पर हैं, ये दिमाग में बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए। अब आइए आर्टिकल 145 की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर जो है ये क्या है ये देखते हैं। आर्टिकल 145 बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये रूल्स ऑफ कोर्ट की बात करता है। आप सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय कहीं भी जाएँगे तो आप देखते हैं ना कुछ नियम कायदे होते हैं, बिना नियम कायदे के हर एक चीज संविधान में नहीं लिखा हुआ है, ये समझते रहिएगा। इसलिए कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ और ऑर्डिनरी लॉ में अंतर होता है। कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है, ऑर्डिनरी लॉ मतलब जो पार्लियामेंट में स्टेट लेजिस्लेचर से जो बनाए गए हैं।
अब यहाँ पर सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय या अधीनस्थ न्यायालय, कोई भी न्यायालय हो, उसके अपने नियम है कि कितने बजे वो स्टार्ट होगा, पहले किसका क्यू कैसे लगते हैं, किसकी नंबरिंग की जाती है, कौन से मामले को कौन से जज के द्वारा देखा जाएगा, ये सारी चीजें डिसाइड की जाती हैं। तो उसके बारे में आर्टिकल 145 में कुछ कहा गया है जो हमें समझना चाहिए। आर्टिकल 145 कहता है, subject to the provisions of any law made by parliament, the Supreme Court may from time to time with the approval of the president. तो यह सर्वोच्च न्यायालय करती है और किससे अप्रूवल लेती है? प्रेसिडेंट से। Make rules for regulating generally the practice and procedure of the court. अब यहाँ पर जो है सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, सर्वोच्च न्यायालय अपने गतिविधियों के संचालन के लिए, अपने जो है प्रैक्टिस और प्रोसीजर के रेगुलेट करने के लिए रूल खुद बनाती है। खुद कौन बनाता है? Supreme court. और इसके लिए अप्रूवल लेना पड़ता है। बस अप्रूवल किससे लेना पड़ता है? प्रेसिडेंट से, और जो प्रेसिडेंट अप्रूवल दे देते हैं। तो सर्वोच्च न्यायालय अपने मामलों की निगरानी खुद करती है, अपने लिए नियम खुद बनाती है। पहली चीज तो ये है। रूल बनाती क्या है? यहाँ पर rule as to the persons practising before the court, कौन लोग उसके सामने जो है न्यायालय के सामने वहाँ पर प्रैक्टिस करेंगे नहीं करेंगे, ये सब रूल वहाँ पर बनाती है। Rules as to the procedure for hearing appeal and other matters pertaining to appeal including the time which, uh, within which appeals to the court are to be entered. तो यहाँ पर वह जितने भी इस तरीके के, uh, मामले हैं जो उसके सामने हियरिंग के लिए आ रहे हैं, कैसे कब किस टाइम पे जो है वो अपील उस पर किया जाएगा, कब सुना जाएगा, ये सारी चीजें। Rules as to the proceeding in the court for the enforcement of any of the rights conferred by part 3, यानी मूल अधिकारों को अगर प्रवर्तित कराना है तो कैसे वो किया जाएगा सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा, उसके लिए भी नियम ये सब बनाते, मतलब नियम बनाते हैं, नियम में ये सारी चीजें यहाँ पर देखिए शामिल है। Rule as to entertainment of appeals under clause article 134, मतलब क्रिमिनल जो अपील वगैरह होता है उसके रूल क्या होगा वो सुप्रीम कोर्ट बना सकता है। Rules as to the condition subject to which any judgment pronounced or order made by the court may be reviewed and the procedure for such review including the time within which application to, to the court for such review are to be entered. तो अगर कोई भी न्यायालय ने निर्णय दिया है और उस पर रिव्यू किया है, उसके बाद भी क्या करना क्या नहीं करना है, ये सब के लिए नियम कौन बनाएगा, रिव्यू करने का नियम कौन बनाएगा? Supreme court. तो सुप्रीम कोर्ट वह अपना हर एक नियम यहाँ पर बनाती है। तो ये जितने भी हैं रूल्स बेल जमानत मिलना है नहीं मिलना है, इसके लिए रूल कौन बनाएगा? सुप्रीम कोर्ट बनाएगा। स्टे किसी पर लगना है या नहीं लगना है, रूल कौन बनाएगा? सुप्रीम कोर्ट बनाएगा। तो ये सारी चीजें यहाँ पर शामिल हैं। तो पहली चीज है कि सर्वोच्च न्यायालय अपने लिए नियम खुद बनाता है। अब इसी में एक और बड़ा महत्वपूर्ण प्रोविजन है जो आर्टिकल 145 क्लास 3 है। इसमें कहा गया है कि the minimum number of जजेस who are to sit for the purpose of deciding any case involving a substantial question of law as to the interpretation of this constitution or for the purpose of hearing any reference under Article 143 shall be 5. मतलब अनुच्छेद 145 यह कहता है कि अगर कोई भी ऐसा मामला जिसमें संविधान की व्याख्या का प्रश्न निहित हो, यानी इंटरप्रिटेशन ऑफ दिस कॉन्स्टिट्यूशन, अगर ऐसा कोई अगर सबस्टेंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ है जिसमें संविधान की व्याख्या करनी जरूरी है, तो ऐसे मामलों की जो हियरिंग है, जो सुनवाई है, वह कम से कम उस हियरिंग में मिनिमम 5 जज होने चाहिए। The minimum number of जजेस who are to sit for the purpose of deciding any case involving a substantial question of law as to the interpretation of this constitution or for the purpose of hearing any reference under Article 133 43 shall be 5. यानी 143 जो है एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन, उसके लिए भी 5 न्यायाधीश वहाँ पर होने चाहिए। यानी संविधान की व्याख्या से जुड़े हुए मामलों के लिए कम से कम 5 न्यायाधीश होने चाहिए। अब यहीं पर यह समझिएगा कि सुप्रीम कोर्ट कोई भी मामले की सुनवाई करता है तो उसने अपनी एक रूल बनाया हुआ है, और उस रूल में सबसे महत्वपूर्ण चीज जो समझना है कि जो नियम कायदे हैं, ये सर्वोच्च न्यायालय का मतलब क्या है। यहाँ सर्वोच्च न्यायालय जब हम कहते हैं सर्वोच्च न्यायालय अपना नियम बनाएगा, तो सर्वोच्च न्यायालय कोई व्यक्ति तो है नहीं। नियम बनाएगा कौन सर्वोच्च न्यायालय की तरफ से? तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। इसीलिए चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के लिए एक वर्ड आप लोग सुनते हैं, मास्टर ऑफ the roster. नियमों को बनाने वाला मास्टर कौन है सर्वोच्च न्यायालय का? मास्टर ऑफ द रोस्टर जो है वह सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। ये उनका डिस्क्रिशनरी पावर है, ये उनका विवेकाधीन शक्ति है, किसी से बातचीत करके वो इसका इस्तेमाल नहीं करते। ये उनका प्रीरोगेटिव राइट है, ये उनका विशेषाधिकार है, प्रिविलेज है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का, जो वहाँ पर रूल बनाते हैं। मास्टर ऑफ रोस्टर होने के नाते सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस क्या करते हैं, थोड़ा इसको भी समझिएगा। मास्टर ऑफ द रोस्टर का मतलब है कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के द्वारा यह डिसाइड किया जाता है कि कौन सा मैटर किस बेंच के पास जाएगा और उस बेंच में कौन-कौन से जजेस होंगे। अब इससे क्या समझने वाली बात है, जो मैटर होते हैं जो आप लेकर जाते हैं सुप्रीम कोर्ट के पास, उन मैटर में भी डिफरेंसेस होते हैं उनके नेचर और उनके जो है इंपॉर्टेंस के आधार पर।
अमूमन नियम यह बनाया गया है कि सुप्रीम कोर्ट में मिनिमम जजेस तीन होने चाहिए किसी मैटर की सुनवाई के लिए। अगर कोई मामला आ रहा है तो कम से कम तीन सदस्य होने चाहिए, तो तीन सदस्यों के द्वारा उसका एक बार सुनवाई किया जाता है। लेकिन अगर उस मैटर में यह लगता है कि इंटरप्रिटेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन जरूरी है तो उसे कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के पास भेज दिया जाता है। और कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच यानी संवैधानिक पीठ का मतलब है मिनिमम पाँच जजेस होने चाहिए। तो पाँच जो है सदस्यीय जो बेंच होता है जजेस का, उसको हम कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच यानी संवैधानिक पीठ कहते हैं। अगर संवैधानिक पीठ पाँच न्यायाधीशों की पीठ ने कोई निर्णय किसी मुद्दे पर दिया है और उस निर्णय को बदलना है इन फ्यूचर, तो ऐसी स्थिति में यह तभी हो पाएगा, संविधान की अगर व्याख्या वो कर रहे हैं तो संविधान की व्याख्या अगर पाँच न्यायाधीशों की पीठ ने कर दिया है तो अब उस निर्णय को बदलने के लिए उससे बड़ी बेंच होनी चाहिए। तो पाँच न्यायाधीशों के मामले के बाद सात न्यायाधीशों की बेंच बनती है। बाद में लगता है कि नहीं इसको भी बदलने की जरूरत है, तो नौ न्यायाधीशों ऑड नंबर में होंगे, नौ न्यायाधीशों, ग्यारह न्यायाधीशों, तेरह न्यायाधीशों, इस तरीके से ऑड नंबर में ये जजेस बनाए जाते हैं। ऑड नंबर में क्यों बनाए जाते हैं? अब मान लीजिए छह जजेस का बेंच हो तो तीन यस तीन नो जजमेंट हो ही नहीं पाएगा। जजमेंट कैसे होता है? मेजॉरिटी में होता है। ऑड नंबर होगा तो ही जजमेंट हो पाएगा। तो यहाँ पर जो है अभी तक सबसे बड़ी जो बेंच बनी है जुडिशरी की, वह केशवानंद भारती केस में बनी थी। थर्टीन जजेस जो हैं उन्होंने मिलकर इस केस में डिसीजन दिया था। तेरह न्यायाधीशों की बेंच ने यहाँ पर दिया हुआ निर्णय था। इसीलिए यह कहा जाता है कि basic structure of the constitution, यह भी संविधान की व्याख्या ही थी। अगर संविधान की इस धारणा को बदलना है, कल को बेसिक स्ट्रक्चर को खत्म करना है, तो सर्वोच्च न्यायालय इस कंसेप्ट, पार्लियामेंट इस कंसेप्ट को खत्म नहीं कर सकता है। कौन खत्म करेगा? सर्वोच्च न्यायालय। कैसे खत्म कर सकता है? तेरह न्यायाधीशों ने इस निर्णय को सुनाया था। अब पंद्रह न्यायाधीशों की पीठ गठित हो और बहुमत में वह इसके अगेंस्ट निर्णय दे दे। तो ये यहाँ पर समझने वाली बात है। जैसे शंकरी प्रसाद जब केस आया तो पाँच न्यायाधीशों की पीठ थी। आगे चलकर जब यहाँ पर देखा गया कि सज्जन सिंह केस वहाँ पर आया, तब तक यह मामला बढ़ते बढ़ते यहाँ पर सात न्यायाधीशों की पीठ में बदल चुका था। गोलकनाथ केस जब आया हुआ था तो ग्यारह न्यायाधीशों की पीठ थी। गोलकनाथ केस के निर्णय को बदलते हुए केशवानंद भारती केस आया, तेरह न्यायाधीशों की पीठ थी। तो यहाँ पर एक तो मिनिमम नंबर कितने होते हैं और मास्टर ऑफ the roster कौन है, सर्वोच्च न्यायालय का चीफ जस्टिस होते हैं, ये यहाँ पर मालूम होने चाहिए। एक और चीज यहाँ पर देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट सा है जो आर्टिकल 140 क्लॉज 4 में बोला गया है। कहा गया है कि no judgment shall be delivered by the Supreme Court save in open court and no report shall be made under Article 143 save in accordance with an opinion also delivered in open court. यानी सर्वोच्च न्यायालय को यह बोला गया है कि उसका जो भी निर्णय होगा वह ओपन कोर्ट में होगा, मतलब वह मीटिंग में नहीं होगा, सबके सामने होगा। वहां पर पक्ष विपक्ष, याचिकाकर्ता और कुछ और विजिटर वहां पर होंगे, तब वहां पर निर्णय दिए जाते हैं। ऐसा न हो कि गुप्त रूप में वहां पर जो है कोई पैक्ट हो जाए न्यायाधीश और क्लाइंट्स के बीच में, वो नहीं होना चाहिए। आर्टिकल 146 की तरफ चलते हैं और ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। आर्टिकल 146 कहता है कि जो ऑफिसर और सर्वेंट हैं और जो एक्सपेंसेस हैं सुप्रीम कोर्ट के, वो कैसे क्या होते हैं। तो ये एक बार यहां पर देखते हैं। आर्टिकल 146 कहता है कि appointments of officers and servants of the Supreme Court shall be made by the Chief Justice of India or such other जजेस, जज or officer of the court as he may direct. तो मतलब यह है कि सर्वोच्च न्यायालय में जो अधिकारी की नियुक्ति होती है, उच्च न्यायालय में भी यही है। आप सुनते हैं ना कि उच्च न्यायालय में समीक्षा अधिकारी, तो एक आयोग के समीक्षा अधिकारी वो अलग हैं और एक हाई कोर्ट के समीक्षा, और हाई कोर्ट के समीक्षा अधिकारी की जो वैकेंसी आती है उसकी एग्जाम कौन कंडक्ट कराता है, वहां पर जो है वो किसके थ्रू होता है वो सारा का सारा प्रोसीजर। ये अंतर मालूम होना चाहिए। हाई कोर्ट के अपने अधिकारी होते हैं, हाई कोर्ट के अपने कर्मचारी होते हैं, सुप्रीम कोर्ट के अपने अधिकारी कर्मचारी होते हैं, और ये सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस अगर वो नहीं है तो कोई सीनियर मोस्ट जस्टिस के द्वारा किया जाता है। तो ये एक चीज तो यहां पर ये समझना था। तो यहां पर जो है एक तो ये यहां पर अनुच्छेद 146 में है। अब दो तीन चीजें और यहां पर समझिएगा। सर्वोच्च न्यायालय के पास सिविल और क्रिमिनल दोनों ही मैटर में किसी भी राज्य के एक हाई कोर्ट से किसी मामले को दूसरे राज्य के हाई कोर्ट में ट्रांसफर करने का पावर है। ये अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण यहां पर है। ये देखिए आर्टिकल 139 ए बड़ा इंपॉर्टेंट है और लगातार चर्चा में बना हुआ है। ट्रांसफर ऑफ सर्टेन केसेस, तो ये सब मालूम होने चाहिए। केसेस का स्थानांतरण, थोड़ा इसको फिर से एक बार देखिएगा। Where case involving the same or substantially the same questions of law are pending before the Supreme Court and one or more high courts are before two or more high courts and the Supreme Court is satisfied on its own motion or on an application made by the Attorney General of India or by a party to any such case that such question or substantial questions of general importance, the Supreme Court may withdraw the case or case pending before the High Court or the High Courts and dispose of all the case itself. मतलब कि अगर कोई एक ऐसा इशू है, एक ऐसा केस है जिसमें ऐसे कुछ क्वेश्चंस ऑफ लॉ जो हैं वो इन्वॉल्व हैं जो कि सुप्रीम कोर्ट में भी सुनवाई चल रहा है और उसी से सिमिलर या उसी से रिलेटेड किसी मामले पर कुछ हाई कोर्ट में भी मामला चल रहा है। मान लीजिए कि अभी रिलीजियस कन्वर्जन पर बड़ा मुद्दा या पॉपुलेशन कंट्रोल पर मुद्दा चला, अभी यूपी गवर्नमेंट ने पॉपुलेशन पर एक बिल लाया, तो यहाँ पर यूपी गवर्नमेंट के इस रीजन के अगेंस्ट किसी ने जो है वह यहाँ पर मामला उच्च न्यायालय में पहुँचा हुआ है, किसी ने उच्च न्यायालय में यह मूल अधिकारों का उल्लंघन का दावा यहाँ पर बोला है। मान लीजिए ऐसे ही तीन चार स्टेट के उच्च न्यायालयों में ऐसा कोई मामला चल रहा है और सेंट्रल गवर्नमेंट भी एक कानून लेकर आ जाए तो सुप्रीम कोर्ट में कोई अनुच्छेद बत्तीस का सहारा लेकर वहाँ पर पहुँच जाए, तो अब यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में भी वो मामला है, वो अलग-अलग हाई कोर्ट में भी मामला है, तो सुप्रीम कोर्ट के विल पर है, सुप्रीम कोर्ट चाहे तो सभी हाई कोर्ट से केसेस को विड्रॉ कर ले और उन सारे मामलों को अपने थ्रू वहाँ पर देखे, एक साथ सेटल वहाँ पर करे। जैसे सबरीमाला टेंपल जब आया तो उसके बाद बहुत से केसेस भारत के अलग-अलग हिस्सों में आ गए, अलग-अलग हाई कोर्ट में, हर जगह। सुप्रीम कोर्ट ने कहा ऐसा है सारे केस हमारे पास लाओ, आर्टिकल 139 ए, उन्होंने कहा सारे केस हमारे पास लाओ, ये बड़ा सेंसिटिव मामला है, अब एक डिसीजन आएगा पूरे देश में लागू हो। तो ऐसे मामलों में यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ऐसा किया जा सकता है। तो यह आर्टिकल 139 ए में है जहाँ से जो है ऐसा किया जा सकता है। दूसरी चीज है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वह किसी भी मैटर को एक स्टेट से दूसरे स्टेट के हाई कोर्ट में क्या है ट्रांसफर कर सकता है, एक स्टेट से दूसरे स्टेट में भी ट्रांसफर कर सकता है जब उसे लगे यहाँ पर। जैसे the supreme court में if it deems it expedient so to do for the ends of justice transfer any case appeal or other proceedings pending before any high court to any other high court. मतलब कि कई बार आपने सुना होगा कि अब उत्तर प्रदेश इलाहाबाद उच्च न्यायालय में किसी का कोई मामला लंबित है और उन्होंने कहा कि हमारा यह मामला पंजाब उच्च न्यायालय में कर दीजिए, वहाँ पे मामले की सुनवाई हो। सुप्रीम कोर्ट पूछेगा ऐसा क्यों? उन्होंने कहा यहाँ की सरकार से जान का खतरा है, ये हमारे लिए ये दे, ये राज्य यहाँ पर उचित नहीं है, तो यहाँ से हमको ट्रांसफर कर दीजिए। अगर सुप्रीम कोर्ट को लगता है कि ये इस बात में कोई दम है तो सुप्रीम कोर्ट चाहे तो किस चीज के लिए, for the ends of justice, न्याय के लिए, न्याय के साध्य के लिए वह एक उच्च न्यायालय के मामले को दूसरे उच्च न्यायालय में हस्तांतरित कर सकता है, स्थानांतरित कर सकता है। क्लियर है?
तो यहाँ पर जो है ये, ये सारे मामले यहाँ पर ये देखे जा रहे थे। तो उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट से रिलेटेड ये सारी चीजें अब क्लियर हो गई होंगी। आपको करना कुछ नहीं है, नोट्स में ये चीजें बहुत डिटेल में दी गई हैं, वहाँ से देखना है, जहाँ पर कंफ्यूजन हो वहाँ पर डिस्कस करना है। अभी बहुत से लोगों ने क्वेश्चन कई पूछे हैं, अब अगर वो क्लास में अभी बताना स्टार्ट करूँगा तो क्लास का जो अपना मोमेंटम है वो थोड़ा सा डिस्टर्ब होगा। तो ये एक बार बात हुई है, हमने वहाँ पर मैनेजमेंट में भी बात की हुई है कि एक क्लास डाउट क्लियरिंग के लिए रखेंगे। ऐसे जितने क्वेश्चन मेरे पास आ रहे हैं वो एक जगह इकट्ठे होते रहेंगे। हर एक क्वेश्चन, जितने भी डाउट हैं, जितनी भी चीजें हैं, वो आप वहाँ कलेक्ट करते रहिए और उसमें परेशान मत होइए। जो चीज नहीं समझ में आ रही है वहीं छोड़ दीजिए, बाकी जो चीजें समझ में आ रही है उसमें आगे चलिए। तो एक बार में जब हम सारी चीजें बता देंगे, आपके सारे क्वेरीज को उठा लेंगे, तो आपके लिए वो बहुत क्लियरिटी वाली चीज हो जाएगी। तो ये सुप्रीम कोर्ट था प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। उम्मीद है कि सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। अब हमें चलना है हाई कोर्ट की तरफ और हाई कोर्ट देखना है कि हमारे यहाँ हाई कोर्ट को कैसे डिजाइन किया गया है। अब यहाँ पहली चीज समझिएगा, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 214 में, अनुच्छेद 214 में वह बोला गया है कि हर एक स्टेट के लिए एक हाई कोर्ट होगा, जैसे बोला गया था। तो यहाँ पर जो है हर एक स्टेट के लिए एक हाई कोर्ट यहाँ पर बनाने की बात की गई। अब सवाल यह है कि हमारे यहाँ कितने हाई कोर्ट हैं यहाँ पर, तो हमारे यहाँ पर जो है कितने स्टेट हैं, तो हमारे यहाँ स्टेट जो हैं वो 28 हैं। तो क्या 28 यहाँ पर हाई कोर्ट होंगे? तो हाई कोर्ट्स फॉर स्टेट्स, तो बोला गया है there shall be a high court for each state, प्रत्येक राज्य के लिए कुछ न्यायालय होगा। लेकिन यहीं पर एक और आर्टिकल है जिसको इसके साथ जोड़कर देखने की जरूरत है, आर्टिकल 231। क्या है आर्टिकल 231 में, आप खुद ही देखिए। आर्टिकल 231 देखिए यहाँ पर क्या कहता है, notwithstanding anything contained in the proceeding provisions of this chapter, parliament may by law establish a common high court for two or more states or for two or more states and a union territory. यानी वैसे तो प्रत्येक राज्य में एक उच्च न्यायालय होगा, प्रत्येक राज्य का एक उच्च न्यायालय होगा, आर्टिकल 214 ये बात कहता है। लेकिन पार्लियामेंट को आर्टिकल 231 यह पावर देता है कि वो कॉमन हाई कोर्ट बना सकते हैं दो या दो से अधिक स्टेट के लिए। हमारे यहाँ ऐसा हुआ भी है। अगर हम हाई कोर्ट की बात करें तो हमारे यहाँ हाई कोर्ट में कॉमन हाई कोर्ट यहाँ पर बनाए गए।
जैसे अगर हम बात करें कि हमारे यहाँ पर कौन-कौन से ये इस तरीके से देखे गए हैं, तो अगर आप देखेंगे तो चंडीगढ़ उच्च न्यायालय है, तो चंडीगढ़ हाई कोर्ट में जो है, यहाँ पर जो चंडीगढ़ हाई कोर्ट है, पंजाब के मामलों की सुनवाई करता ही करता है। हरियाणा का भी जो है मामला वह चंडीगढ़ हाई कोर्ट में आता है, और चंडीगढ़ खुद एक यूनियन टेरिटरी है, उसके भी मामलों की सुनवाई कौन देखता है? चंडीगढ़ हाई कोर्ट देखता। तो ये कॉमन हाई कोर्ट के रूप में देखे जाते हैं। जैसे बॉम्बे हाई कोर्ट है, तो अगर बॉम्बे हाई कोर्ट को हम देखें तो बॉम्बे हाई कोर्ट में महाराष्ट्र भी शामिल है, महाराष्ट्र से रिलेटेड मामले भी आते हैं, उसमें गोवा से रिलेटेड मामले भी आते हैं, दमन दीव दादर नागर भी यहाँ पर जो है वो आते हैं। दमन दीव दादर नागर ये एक अब जो है यूनियन टेरिटरी हो गए, पहले अलग-अलग थे दमन दीव और दादर नागर, बाद में बताएँगे, अब एक हो गए। तो ये जो है इनके मामले बॉम्बे हाई कोर्ट में आते हैं। तिरुवनंतपुरम हाई कोर्ट यानी केरला अगर हम बात करें तो तिरुवनंतपुरम जो हाई कोर्ट है वह केरला के मामले तो आते ही आते हैं, और साथ ही साथ यहाँ लक्षद्वीप जो यूनियन टेरिटरी है उसके भी मामले सुनवाई ये करता है। चेन्नई हाई कोर्ट के साथ भी यही है। चेन्नई हाई कोर्ट वह तमिलनाडु के मामलों की तो सुनवाई करता ही करता है, और पुडुचेरी जो वहां का यूनियन टेरिटरी है, पुडुचेरी के भी जो रिलेटेड मैटर है उनकी भी सुनवाई करता है। कोलकाता की बात करें तो कोलकाता हाई कोर्ट के साथ भी यही है। कोलकाता हाई कोर्ट जो है ये यहाँ पर पश्चिम बंगाल के मैटर्स को तो देखता ही देखता है, अरुणाचल, अंडमान निकोबार जो आइलैंड है उसको भी देखता है। अंडमान और निकोबार आइलैंड जो है उसकी भी सुनवाई यहाँ पर हो रही होती है। इसी तरीके से अगर बात करें यहाँ पर गुवाहाटी हाई कोर्ट का, तो गुवाहाटी हाई कोर्ट भी जो है यहाँ पर दिखाई दे सकता है कि ये गुवाहाटी में असम का मामला आ जाता है, अरुणाचल का मामला आ जाता है। तो ये जो है असम अरुणाचल के मामले जो हैं वो यहाँ पर देखे जाते हैं। इसी तरीके से जम्मू और कश्मीर हाई कोर्ट जो है अभी फिलहाल जिसे श्रीनगर हाई कोर्ट कहते हैं, वहां पर जेएनके का मामला आ रहा है, लद्दाख का मामला आ रहा है। तो मतलब यह है कि कॉमन हाई कोर्ट यहां पर बनाए जा सकते हैं। पहला सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहां पर यह था, क्लियर है? तो एक तो यहां पर जो है ये समझना था। अब आइए कि कैसे हाई कोर्ट का स्ट्रक्चर वगैरह क्या होता है, थोड़ा उस पर भी बात कर लेते हैं। हाई कोर्ट का स्ट्रक्चर वगैरह क्या होता है तो उस पर भी बात करते हैं।
तो देखिए अब यहां पर जो है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ हाई कोर्ट्स, इनकी बात हम लोगों को करनी। आर्टिकल 216 में देखिए क्या बोला गया है, every high court shall consist of a chief justice and such other जजेस as the president may from time to time deem it necessary to appoint. यानी प्रत्येक उच्च न्यायालय में एक मुख्य न्यायाधीश होंगे और कुछ अन्य न्यायाधीश होंगे जो राष्ट्रपति के द्वारा निर्धारित किए जाएंगे। अब यहीं पर एक चीज ध्यान रखिएगा, सर्वोच्च न्यायालय जब आप लोग पढ़ रहे थे सुप्रीम कोर्ट में यह कहा गया था कि एक चीफ जस्टिस और ऐसे अदर जजेस होंगे जो पार्लियामेंट बाय लॉ डिसाइड करेगा। संसद वहां कानून के तहत निर्धारित करता है और संसद ने ही अभी जो नंबर ऑफ जजेस, अ, एक्ट लाया गया था 2020, उसके थ्रू अभी तक न्यायाधीशों की संख्या 30 हुआ करती थी, एक्सक्लूडिंग चीफ जस्टिस, यानी चीफ जस्टिस प्लस 30 न्यायाधीश अब तक होते थे। अब 30 से बढ़ाकर 10% 33 कर दिया गया, यानी चीफ जस्टिस प्लस 33 जजेस, कुल मिलाकर 34 जजेस सुप्रीम कोर्ट में अभी फिलहाल है। यहां पर पार्लियामेंट डिसाइड नहीं करता है बल्कि प्रेसिडेंट डिसाइड करते हैं। वजह यह है कि अलग-अलग स्टेट हैं, पॉपुलेशन अलग-अलग है, ज्योग्राफिकल साइज अलग-अलग तरीके का है, कॉम्प्लिकेटेड इश्यूज अलग-अलग तरीके के हैं। हर एक स्टेट में वह एक फिक्स नंबर ऑफ जज हम नहीं बना सकते। हमने ये बता दिया कि हर एक उच्च न्यायालय में 5 न्यायाधीश होंगे, ऐसा नहीं। जहां मामले ज्यादा होंगे उस उच्च न्यायालय में ज्यादा न्यायाधीश होने चाहिए, जहां मामले कम है वहां पर कम न्यायाधीश होने चाहिए। तो इसलिए राष्ट्रपति को हमने डिसाइड करने के लिए छोड़ दिया है। जैसे सबसे अधिक जजेस किस हाई कोर्ट में होंगे आपके हिसाब से? पूरे भारत में सबसे अधिक न्यायाधीश किस स्टेट के हाई कोर्ट में होंगे? कोई शक करने की बात नहीं है, उत्तर प्रदेश के ही जो है हाई कोर्ट, जो इलाहाबाद उच्च न्यायालय है, इसमें सबसे अधिक न्यायाधीश देखे जाते हैं। अब आइए अगली चीज यहां पर जो समझना है कि अपॉइंटमेंट कैसे होता है, जजेस कैसे अपॉइंट किए जाते हैं हाई कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट का तो आपने पढ़ लिया है अपॉइंटमेंट और बाकी सारी चीजें, ठीक वैसा ही अपॉइंटमेंट और रिमूवल प्रोसेस हाई कोर्ट के जजेस का भी होता है। इसमें बोला गया है कि एवरी जज of high court shall be appointed by the president. वहां पर भी यही, यहां भी यही है। सर्वोच्च और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है और ऐसा करने के दौरान प्रेसिडेंट करते क्या है? वहां पर हमने कहा था प्रेसिडेंट कंसल्ट करते हैं। किससे कंसल्ट करते हैं? प्रेसिडेंट वह सुप्रीम और हाई कोर्ट के ऐसे जजेस जो उनको जरूरी लगे उनसे कंसल्ट करते हैं। बाद में जब डिसीजन कोलेजियम का आ गया तो कोलेजियम के हिसाब से होने लगा, लेकिन जो लिखा है हमको वो भी पढ़ना है। यहां पर बोला गया है कि प्रेसिडेंट कंसल्ट करते हैं with the chief justice of India, यानी भारत के मुख्य न्यायाधीश। और जब भी बात आएगी कि भारत के मुख्य न्यायाधीश से परामर्श, तो इसमें इंक्लूड है कि मुख्य न्यायाधीश का कोलेजियम, जो चारों न्यायाधीश हैं।
तो मुख्य न्यायाधीश से परामर्श करते हैं राष्ट्रपति। दूसरा, गवर्नर ऑफ द स्टेट, वो जो हैं राज्य के राज्यपाल से वहां पर एडवाइस कंसल्ट करते हैं। और तीसरा, in the case of appointment of a जज other than chief justice, the chief justice of the high court. यानी अगर चीफ जस्टिस का ही हाई कोर्ट के न्या-, मुख्य न्यायाधीश कौन बनेगा इसको नियुक्त करना है, तब तो राष्ट्रपति व सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश और उसके कॉलेजियम और उस राज्य के राज्यपाल से परामर्श करेंगे। लेकिन मुख्य न्यायाधीश के अलावा जो अन्य न्यायाधीश होते हैं उन न्यायाधीशों की नियुक्ति करनी है तो राष्ट्रपति उच्च न्यायालय के किसी न्यायाधीश की नियुक्ति के समय वे भारत के मुख्य न्यायाधीश और उसके कॉलेजियम, उस राज्य के संबंधित राज्य के राज्यपाल और उस उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश से परामर्श करेंगे और उसके बाद उस उच्च न्यायालय में किसी भी न्यायाधीश की नियुक्ति की जाएगी। तो पहली चीज ये समझना है कि कैसे हाई कोर्ट के जजेस का अपॉइंटमेंट होता है। दूसरा, ये बोला गया है कि ये तब तक अपने ऑफिस को होल्ड करेंगे जब तक कि ये 62 इयर्स ओल्ड नहीं हो जाते हैं। इनका एज जो है 62 वर्ष की अवस्था पाने तक ये लोग उच्च न्यायालय के न्यायाधीश रह सकते हैं। तो ये यहां पर पहले तो समझना था। अब अगर इनके टर्म ऑफ ऑफिस की बात की जाए, यानी कब तक अपने पद पर रह सकते हैं, तो अभी हमने बता दिया कि 62 वर्ष की आयु तक जो हाई कोर्ट के जज हैं वो अपने पद पर रह सकते हैं। अगर ये पूछा जाए मिनिमम एज क्या होनी चाहिए हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट का जज बनने के लिए, तो ऐसा कुछ भी नहीं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में दिया गया है। ये कितने साल तक न्यायाधीश हो सकते हैं ये डिपेंड करेगा कि कब इनका अपॉइंटमेंट होता है। मान लीजिए कि किसी न्यायाधीश की नियुक्ति जब होती है और उसकी उम्र 50 वर्ष है, तो वह 62 वर्ष की आयु तक उच्च न्यायालय का न्यायाधीश रह सकता है, यानी 12 वर्षों तक वो उस उच्च न्यायालय के न्यायाधीश हो सकते हैं। ये डिपेंड करेगा कि किस एज में उनको वहां पर किया जाता है। ये ध्यान रखिएगा, मिनिमम एज का कोई क्राइटेरिया सर्वोच्च या उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के लिए नहीं बनाया गया है। बस रिटायरमेंट का एज डिसाइड कर दिया गया है सर्वोच्च न्यायालय के लिए 65 और हाई कोर्ट के लिए 62। अगर 62 के पहले भी इन्हें अपने ऑफिस को छोड़ना है तो क्या-क्या चीजें हो सकती हैं। अ जज may by writing under his hand address to the president resign his office. तो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश भी किसको, अ, त्यागपत्र देते हैं, रिजाइन किसको देते हैं, प्रेसिडेंट को। हाई कोर्ट के जज भी प्रेसिडेंट को ही रिजाइन देते हैं। अ जज may be removed from his office by the president in manner provided in clause 4 of article 124 for the removal of a जज ऑफ the supreme court. यानी हाई कोर्ट के जजेस को कैसे रिमूव किया जा सकता है, ठीक वैसे ही जैसे सुप्रीम कोर्ट के जजेस को रिमूव किया जाता है। सुप्रीम कोर्ट के जजेस को कैसे रिमूव किया जाता है, दो ग्राउंड पर, प्रूव्ड मिसबिहेवियर और इनकैपेसिटी के ग्राउंड पर।
इनके लिए जुडिशियल इंक्वायरी एक्ट बना हुआ था 1968, जिसमें कहा गया है कि पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस के रिकमेंडेशन पर प्रेसिडेंट के द्वारा इन्हें रिमूव किया जाता है। कभी भी प्रश्न आए सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस को रिमूव कैसे कौन करता है, तो प्रेसिडेंट करते हैं, पार्लियामेंट के चक्कर में नहीं पड़िएगा। पार्लियामेंट तो इंपीचमेंट का प्रोसेस पास करता है, पार्लियामेंट के पास के बाद अंतिम फाइनल जो डिसीजन है वो तो प्रेसिडेंट लेते हैं। तो हमेशा याद रखिएगा कि पार्लियामेंट के रिकमेंडेशन पर प्रेसिडेंट के थ्रू रिमूव किया जाता है सुप्रीम और हाई कोर्ट के जजेस को, on the recommendation of parliament. President जो हैं वो मूव यहां रिमूव करते हैं, तो ये यहां पर याद रखना है। तीसरा एक और महत्वपूर्ण चीज जो यहां पर बोला गया है, the office of a जज shall be vacated by his being appointed by the president to be a जज of the Supreme Court or by his being transferred by the president to any other high court within the territory of India. यानी कि यहां पर एक और तरीका है, उनका पद जो रिक्त होता है, अगर उन्हें सुप्रीम कोर्ट का जज बना दिया जाए, हाई कोर्ट के जज, ये सुप्रीम कोर्ट का जज बनने के लिए क्वालिटी क्या है, पांच साल तक अगर आप हाई कोर्ट के जज हैं, तो इलाहाबाद उच्च न्यायालय में चंद्रचूड़ जी जो थे मुख्य न्यायाधीश हो चुके थे, यहां पे वो काम कर रहे थे और अचानक उनको सुप्रीम कोर्ट का जज बना दिया गया, तो यहां एक जज की वैकेंसी हो गई। तो यहां पर अगर वो सुप्रीम कोर्ट के जज बना दिए गए या जिस उच्च न्यायालय में है वहां से कहीं किसी दूसरे हाई कोर्ट में उनका ट्रांसफर कर दिया जाए, तो भी उनका ऑफिस क्या है, वैकेट हो सकता है। अब सवाल यह है कि क्वालिफिकेशन क्या है, यानी हाई कोर्ट का जज बनने के लिए क्या जरूरी है। सुप्रीम कोर्ट का तो आपने पढ़ा था, यहां पर बोला गया है कि अगर हाई कोर्ट का जज बनना है तो पहली चीज तो बोल दिया गया है कि सिटीजन ऑफ इंडिया तो जरूरी है, भारत का नागरिक होना तो जरूरी है। इसके साथ क्या जरूरी है, तो यहां दो कंडीशन बताए गए। पहला, has for at least 10 years held in a judicial office in the territory of India. Bharat के भूक्षेत्र में 10 वर्षों तक न्यायिक पद धारण किए हुए, <clears throat> तो यहां पर 10 जो है ये वर्षों तक जो है इन्होंने अपना पद धारण किया हुआ था। 10 वर्षों तक इन्होंने जो पद धारण किया हुआ था, तो ये 10 वर्षों तक कौन से न्यायिक पद को धारण करते हैं, तो अलग-अलग तरीके के जुडिशियल ऑफिस होते हैं। जैसे सबऑर्डिनेट कोर्ट का अगर कोई जज है तो वो भी हाई कोर्ट का क्या बन सकता है, जज बन सकता है। तो ऐसे तमाम जो हैं यहां पर जुडिशियल ऑफिसेज हैं जो यहां पर वह किए जा सकते हैं इनके द्वारा, अगर वो वहां पर जुडिशियल ऑफिस को होल्ड किए हो 10 वर्षों तक, तो ऐसी स्थिति में यहां पर यह माना जाता है कि उन्हें हाई कोर्ट का जज बनाया जा सकता है। दूसरा, has for at least 10 years been an advocate of a high court or of two or more such courts in succession. दूसरा है कि अगर वह 10 साल तक उच्च न्यायालय के अधिवक्ता रहे हों तो ऐसी स्थिति में वह जो है यहां पर वह मुख्य, अ, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश बनाए जा सकते हैं। तो हाई कोर्ट का जज बनने के लिए दो यहां पर जो हैं वह जरूरत है। पहला क्या है, आप 10 वर्षों तक कोई जुडिशियल ऑफिस होल्ड किए हो, और दूसरी जरूरत क्या है कि अगर आप 10 वर्षों तक एडवोकेट के रूप में काम किए हो तो आपको हाई कोर्ट का जज बनाया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट में अलग था। सुप्रीम कोर्ट में यह था कि 5 साल तक अगर आप हाई कोर्ट के जज रहे हो, 10 साल तक हाई कोर्ट में एडवोकेसी किए हो, और तीसरा वहां एक और था कि आप डिस्टिंग्विश्ड जूरिस्ट हो। यहां पर वो क्राइटेरिया हाई कोर्ट के जज के लिए नहीं है। तो ये एक चीज तो यहां पर क्लियर रखना चाहिए। अब आइए यहां पर नेक्स्ट चीज जो हमें समझना है वो क्या है, उसकी तरफ चलते हैं। ये तो हमने देखा कि न्यायाधीशों की नियुक्ति कैसे है, योग्यता कैसी है, उनका स्थानांतरण कैसे होता है, एक बार उसको भी देख लेते हैं। तो ट्रांसफर ऑफ अ जज from one high court to another, ये एक अलग चीज है, थोड़ा इसको भी हम देख लेते हैं। क्या हुआ, ये मिनिमाइज कर देना इसको, हाँ हो गया, हो गया, ठीक है। <coughs> तो कैसे ट्रांसफर होते हैं थोड़ा इसको देखिएगा। The president may after consultation with the chief justice of India, यानी राष्ट्रपति स्थानांतरण करते हैं। पहली चीज तो अपने दिमाग में रखिएगा, राष्ट्रपति एक जज को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करते हैं। राष्ट्रपति ऐसा कैसे करते हैं, तो राष्ट्रपति कंसल्ट करते हैं। किससे कंसल्ट करते हैं? चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया से। और दूसरा, ट्रांसफर अ जज from one high court to any other high court. तो जो एक राज्य के, यहां पर देखिए आगे इस चीज को और क्लियर किया गया है, when a जज has been or is transferred, he shall during the period he serves after the commencement of the, uh, Constitution Act 1963 as a judge of the other High Court be entitled to receive in addition to his salary and ठीक है। तो एक न्याय, एक न्यायाधीश को, उच्च न्यायालय के किसी न्यायाधीश को एक उच्च न्यायालय से दूसरे अगर उच्च न्यायालय में ट्रांसफर करना है तो president chief justice of India और उसके कॉलेजियम से कंसल्ट तो करती ही करती है। जिस हाई कोर्ट से ट्रांसफर किया जाना है और जिस हाई कोर्ट को किया जाना है दोनों हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस से भी कंसल्ट करती है। तो president chief justice of India और उनके कॉलेजियम और कंसर्न जो बोथ हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं उनसे कंसल्ट करने के बाद किसी भी जज को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करते हैं। तो ये चीज यहाँ पर मालूम होना चाहिए। अब दूसरी चीज यहाँ पर क्या है जो देखना है कि यहाँ पे appointment of acting chief justice ये क्या है, थोड़ा इनको भी देखते हैं। याद कीजिए वहाँ पर भी एक्टिंग चीफ जस्टिस की बात की गई थी सुप्रीम कोर्ट में भी, और वहाँ पर प्रेसिडेंट को यह अधिकार दिया गया था कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश नियुक्त करने का। यहाँ पर देखिए क्या बोला गया है, आर्टिकल 223 कहता है when the office of chief justice of high court vacant और when any such chief justice is by reason of absence or otherwise unable to perform the duties of his office, the duties of the office shall be performed by such one of the other judge of the court as the president may appoint for the purpose. यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा। मान लीजिए अगर ये पूछा जाए सर्वोच्च न्यायालय के कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश को कौन अपॉइंट करेगा, आप कहेंगे प्रेसिडेंट। और फिर पूछा जाएगा हाई कोर्ट के एक्टिंग चीफ जस्टिस को कौन अपॉइंट करेगा, तो आप गलती कर सकते हैं गवर्नर से, बिल्कुल नहीं। सुप्रीम और हाई कोर्ट दोनों के एक्टिंग चीफ जस्टिस को अपॉइंट प्रेसिडेंट ही करते हैं, राष्ट्रपति के द्वारा ही किया जाता है। यह भी क्लियरिटी होनी चाहिए। क्लियर है? दूसरा, ये तो हो गया आर्टिकल 223 जो यहाँ पर एक्टिंग चीफ जस्टिस की बात करता है। Appointment of additional and acting जजेस, चीफ जस्टिस अलग हो गए, एडिशनल एंड एक्टिंग जजेस का यहाँ पर क्या है? जैसे वहाँ आपने देखा था सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जज, एडहॉक जज कहाँ से लाए जाते थे? कोरम न होने पर हाई कोर्ट से लाए जाते थे, है ना, वो एडहॉक जज होते थे। और एक रिटायर्ड जज होते थे जो वहीं के होते जाता था। दो कैटेगरी। यहाँ एडहॉक या रिटायर्ड जज से ज्यादा जरूरी क्या है? एडिशनल जज और एक्टिंग जज, इन दोनों में अंतर समझिएगा। एडिशनल जज, तो यहाँ पर बोला गया है कि if by reason of any temporary increase in the business, अगर अस्थायी रूप में अचानक उच्च न्यायालय के कामों में वृद्धि हो गई हो, temporary increase in the business of a high court और by reason of arrears of work, या काम बकाया काम बहुत ज्यादा, लंबित केसेस बहुत ज्यादा हैं, बर्डन बहुत ज्यादा है उच्च न्यायालय के ऊपर। It appears to the president that the number of the जजेस of that court should be for the time being increased. और अगर प्रेसिडेंट को यह लगता है कि भाई यहाँ पर अचानक इतने मामले आ गए या पुराने मामले बढ़ते जा रहे हैं और राष्ट्रपति को लगता है कि अब जरूरी हो गया है कि यहाँ पर जजेस की संख्या बढ़ाई जाए। The president may appoint duly qualified persons to be additional जजेस of the court for such period not exceeding 2 years as he may specify. मतलब ये एक तरीके के एडहॉक जज हैं जिनको हम एडिशनल जज के रूप में देखते हैं। हाई कोर्ट में ये एडिशनल जज परमानेंट जज नहीं है, ये एडिशनल जज हैं। परमानेंट तो जब तक उनका उम्र नहीं होता 62 साल तब तक रिटायर नहीं होंगे, ये तो केवल 2 साल के लिए रखे जा रहे हैं। और 2 साल के लिए क्यों रखे जा रहे हैं? क्योंकि ये इनका मामला हाई कोर्ट का बढ़ गया है या हाई कोर्ट का बकाया एरियर्स जो ऑफ वर्क जो है बहुत ज्यादा है। तो क्या ये 2 साल के बाद हट जाएँगे? बिल्कुल 2 साल तक ही इनका काम ही है। लेकिन अमूमन ये देखा जाता है कि जो एडिशनल जजेस होते हैं उन्हीं को, उन्हीं में से मैक्सिमम लोगों को हाई कोर्ट का जज बना दिया जाता है परमानेंट। ये एडिशनल जज हैं 2 साल के लिए, इन्हीं को परमानेंट बना दिया जाता है आगे चलकर। तो आर्टिकल 224 भी आपको क्लियर यहां पर होना चाहिए था। तो एक तो यहां पर ये हुआ एडिशनल जज का। अब आइए थोड़ा सा यहां समझिए एक्टिंग जज। When any judge of a high court other than the Chief Justice is by reason of absence or for any other reason unable to perform the duties of his office or is appointed to act temporarily as Chief Justice, the President may appoint a duly qualified person to act as a judge of the court until the permanent judge has resumed his duties. मतलब किसी भी व्यक्ति को ये एक्टिंग जज के रूप में भी ला सकते हैं। एक एडिशनल जज है, एडिशनल जज कब लाए गए? जब मामले की संख्या बढ़ गई। एक्टिंग जज कब लाए गए? कि कोई एक जज है वो अभी एब्सेंट है, उनकी जगह पर लाया गया एक्टिंग जज को। तो ये दो अलग-अलग होते हैं, ये ध्यान रखिएगा। दोनों ही स्थिति में प्रेसिडेंट अपॉइंट करेंगे, ठीक है। अब यहां पर जो है ये तो हो गया। जो एक अंतिम चीज है कि यहां पर जो अपॉइंटमेंट ऑफ रिटायर्ड जजेस एट सिटिंग ऑफ हाई कोर्ट्स, जो रिटायर्ड जजेस होते हैं वो भी हाई कोर्ट के मामलों में बिठा दिया जाता है क्योंकि मामले बहुत ज्यादा वहां पर बढ़ जाते हैं। अब चलते हैं हाई कोर्ट के जुरिस्डिक्शन की तरफ चलते हैं, एक एक करके देखेंगे। लेकिन उसके पहले जैसा कि हम लोगों ने बात किया था कि सुप्रीम कोर्ट को इंडिपेंडेंट बनाने के लिए कई प्रोविजन कॉन्स्टिट्यूशन में किए गए हैं, वैसे ही हाई कोर्ट के इंडिपेंडेंट नेचर के लिए भी प्रोविजन किए गए हैं। जैसे हाई कोर्ट के जजेस का जो अपॉइंटमेंट का प्रोसीजर है, जो उनके रिमूवल का प्रोसीजर है, वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड बनाया गया है, वैसा ही बनाया गया जैसा सुप्रीम कोर्ट के जजेस का है, और इस वजह से यहाँ पर ट्रांसपेरेंसी बनी रहती है। दूसरा, जो हाई कोर्ट के जजेस हैं, उनके जो स्टाफ ऑफिसर हैं, उनकी सैलरी और अलाउंसेस और उनके एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंडिचर वह स्टेट गवर्नमेंट के कंसोलिडेटेड फंड पर चार्ज्ड होते हैं, यानी उनके टेन्योर में उनमें कोई नॉन बेनिफिशियल जो है चेंजेस नहीं हो सकते हैं। दूसरा, हाई कोर्ट के जजेस पर स्टेट लेजिस्लेचर या पार्लियामेंट कहीं पर भी उनके कंडक्ट पर डिबेट डिस्कशन नहीं हो सकता है। दूसरा, हाई कोर्ट के जज, हाई कोर्ट को भी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट यानी न्यायिक अवमानना की शक्ति वहाँ पर दी गई है। तो ये सारी चीजें यहाँ पर बोला गया है। क्लियर है? अब आइए ज्यूरिसडिक्शन। पहला जो ज्यूरिसडिक्शन हाई कोर्ट का है वो कौन सा है? हाई कोर्ट का पहला ज्यूरिसडिक्शन है ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन। ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन का मतलब क्या होता है? आरंभिक क्षेत्राधिकार का मतलब क्या होता है? ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन का मतलब यह है कि जहाँ पर आप डायरेक्ट एक्सेस कर सकें उस कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट के मामले में तो बड़ी क्लियरिटी है कि आप फेडरल डिस्प्यूट लेकर सीधे सर्वोच्च न्यायालय जा सकते हैं। केवल फेडरल डिस्प्यूट आर्टिकल 131 में है, वो ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन। ऐसा ही एक और वाकया है जहाँ आप सीधे किसी मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट के पास जा सकते हैं, वो कौन सा है? फंडामेंटल राइट्स के वायलेशन पर, उसके इन्फोर्समेंट के लिए आर्टिकल 32 जो रिट ज्यूरिसडिक्शन था, जो चूँकि आप पहले भी कर चुके हैं तो उसको बार-बार कराने की जरूरत नहीं है। तो रिट ज्यूरिसडिक्शन सुप्रीम कोर्ट के पास वहाँ पर वह उसका ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन के रूप में होता है और फेडरल इश्यूज है। क्या हाई कोर्ट के पास भी ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन है कि सीधे हम हाई कोर्ट जा सकें, सबऑर्डिनेट कोर्ट जाने की जरूरत न, न हो, ऐसा कोई मामला है? तो निश्चित रूप से कुछ ऐसे मामले हैं। जैसे कौन-कौन से मामले हैं? सुप्रीम कोर्ट के पास, सुप्रीम कोर्ट के पास अगर ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन के रूप में देखें तो प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्टोरल डिस्प्यूट्स केवल और केवल इंटरटेन किए जाते हैं सुप्रीम कोर्ट में, कहीं और नहीं। जो प्रेसिडेंट और जो वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन से रिलेटेड डिस्प्यूट हैं, ठीक उसी तरीके से जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट और मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव जो असेंबली और काउंसिल हैं, इनके जो मेंबर्स हैं, इनके इलेक्टोरल डिस्प्यूट्स जो हैं वह केवल और केवल हाई कोर्ट में एंटरटेन होती है, यानी इनको केवल हाई कोर्ट में लाया जा सकता है, सबऑर्डिनेट कोर्ट में ये नहीं जाते। तो एमपी एमएलए से रिलेटेड, इलेक्शन से रिलेटेड डिस्प्यूट वो हाई कोर्ट के पास आता है। दूसरा, जो मैरिज या डाइवोर्स या सक्सेशन से रिलेटेड मैटर्स होते हैं वो भी हाई कोर्ट के ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन में आते हैं।
तीसरा, कंपनी लॉ से रिलेटेड जो मैटर होते हैं वो भी इसके ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन में आते हैं। और चौथा, फंडामेंटल राइट्स के इन्फोर्समेंट वाले मैटर भी इसके पास आते हैं। ये सब इसके ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन है। लेकिन मैक्सिमम जो मामले इसके पास आते हैं वो अपीलेट ज्यूरिसडिक्शन के रूप में आते हैं। और अपीलेट ज्यूरिसडिक्शन में दो तरीके के अपील करने की पावर इसके पास है। एक जिसे हम कहते हैं सिविल मैटर में अपील और एक क्रिमिनल मैटर में अपील। तो सबऑर्डिनेट कोर्ट के द्वारा जो डिसीजन दिए जाते हैं उनमें सिविल या क्रिमिनल मैटर में हम हाई कोर्ट में अपील कर सकते हैं। अब सवाल यहाँ पर यह है कि फिर अलग क्या है, हाई कोर्ट के पास कोई अलग पावर है या नहीं है? तो देखिए, इसके पास कई पावर ऐसे हैं जो आपको चौंकाने वाले होंगे। पहले हम देखते हैं इसका रिट ज्यूरिसडिक्शन। सुप्रीम कोर्ट से बिल्कुल डिफरेंट यहाँ पर इसका रिट ज्यूरिसडिक्शन है हाई कोर्ट का। यह बोला गया है कि notwithstanding anything in article 32, every high court shall have power throughout the territories in relation to which it exercise jurisdiction. एक चीज हमेशा ध्यान रखिएगा, हाई कोर्ट अपने ज्यूरिसडिक्शन इलाहाबाद उच्च न्यायालय उत्तर प्रदेश की सीमाओं तक है, अब वह बिहार के मामलों को एंटरटेन नहीं करेगा। तो every high court shall have power throughout the territories in relation to which it exercise jurisdiction to issue to any person or authority, including in appropriate cases any government within those territories directions, writs, writs भी यहाँ पर ये कर सकता है, ऑर्डर भी इशू कर सकता है, और any of them for the enforcement of any of the rights conferred by part 3 and for any other purposes. एक सबसे इंपॉर्टेंट नोट यहाँ पर जो आपको समझना है, आर्टिकल 226 ये कहता है कि फंडामेंटल राइट्स के अगर इन्फोर्समेंट के लिए and for any other purpose और अन्य किसी उद्देश्य के लिए हाई कोर्ट डायरेक्शन, ऑर्डर और रिट इशू कर सकता है। यह एक बड़ी महत्वपूर्ण शक्ति इसके पास है। सर्वोच्च न्यायालय रिट तभी इशू कर सकता है जब मूल अधिकारों के उल्लंघन से मामला जुड़ा हुआ हो। हाई कोर्ट फंडामेंटल राइट के वायलेशन के साथ साथ फॉर एनी अदर पर्पस वह रिट इशू कर सकता है। यानी अगर कोई स्टैच्यूटरी राइट है, पार्लियामेंट्री जो राइट है वो कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं मेंशन है, फंडामेंटल राइट नहीं है, जैसे राइट टू इंफॉर्मेशन, ये फंडामेंटल राइट नहीं है, लेकिन इस पर रिट कौन इशू कर सकता है? वह हाई कोर्ट कर सकता है। राइट टू प्रॉपर्टी अब फंडामेंटल राइट नहीं है, लेकिन इस पर रिट कौन इशू कर सकता है? हाई कोर्ट। तो अगर इस तरीके से देखा जाए तो सुप्रीम कोर्ट के ज्यूरिसडिक्शन से ज्यादा बड़ा ज्यूरिसडिक्शन आपको किसका दिख रहा है? हाई कोर्ट का, वाइडर ज्यूरिसडिक्शन दिख रहा है। लेकिन यहीं पर थोड़ा सा एक बात और समझना है, अगर सब्जेक्ट मैटर के हिसाब से देखा जाए तो वाइडर पावर जो है, वाइडर ज्यूरिसडिक्शन हाई कोर्ट का है रेदर देन सुप्रीम कोर्ट।
रिट जुरिस्डिक्शन के अगर रेफरेंस में बात की जाए। लेकिन अगर ज्योग्राफिकल जो है जुरिस्डिक्शन की बात की जाए तो सुप्रीम कोर्ट वह भारत के पूरे क्षेत्र में रिट इशू कर सकता है। The territory of जो पूरी टेरिटरी ऑफ इंडिया है उसमें जो है इंडिया जो, जो सुप्रीम कोर्ट है वो रिट इशू कर सकता है, और हाई कोर्ट केवल वहीं पर रिट इशू कर सकता है उस ज्योग्राफिकल एरिया में जो उसके जुरिस्डिक्शन के अंडर आता है। तो एक बड़ा अंतर यहां पर है। अदरवाइज जो है हाई कोर्ट का पावर वाइडर है, वह इसलिए है क्योंकि फंडामेंटल राइट के साथ साथ अन्य उद्देश्यों के लिए भी वो रिट इशू कर सकता। अब दूसरी चीज यहां पर जो हमें समझना है वो है आर्टिकल 227। आइए देखते हैं आर्टिकल 227 क्या यहां पर कहता है। यह बड़ा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है जो आपको मालूम होना चाहिए। आर्टिकल 227 जो है यहां पर कहता है power of superintendence over all courts by the high court. अधीक्षण की शक्ति इसको कहते हैं, सुपरिटेंडेंस की शक्ति है। Every high court shall have superintendence over all courts and tribunals throughout the territories in relation to which it exercise jurisdiction. यानी उस राज्य के अंदर जितने भी न्यायालय और क्षेत्र न्याय अधिकरण हैं वो उन सब पर अधीक्षण की शक्ति, नियंत्रण की शक्ति किसकी होगी? हाई कोर्ट की। मतलब क्या है इसका? सुपरिटेंडेंस का मतलब क्या होता है? अधीक्षण करने का मतलब क्या होता है? आखिर हाई कोर्ट बस अपने राज्य के अंदर कौन से कोर्ट आएंगे? सबऑर्डिनेट कोर्ट आएंगे, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट आएंगे और जो ट्रिब्यूनल होंगे। क्या करेगा हाई कोर्ट? इनके हाई कोर्ट के पास क्या क्या पावर है? तो देखिए, हाई कोर्ट में call for returns from such courts, वो जो है इन ऐसे न्यायालयों से कोई भी चीज मंगा सकता है। क्या चल रहा है आपके यहां? कुछ भी मंगा सकता है। वो नहीं कहेंगे कि ये हमारा अधिकार है, नहीं, आपका अधिकार नहीं है। Make and issue general rules and prescribes forms for regulating the practice and proceeding of such courts. वो कह सकता है कि न्यायालय की पद्धति कैसी होनी चाहिए, न्यायालय की कार्रवाइयां कैसी होनी चाहिए, उनके लिए जनरल रूल वह बना सकता है, उनके लिए फॉर्म्स प्रेस्क्राइब्स कर सकता है कैसे आपको रेगुलेट करना है। Prescribes forms in which books, entries and accounts shall be kept by the officers of any such high courts. न्यायालय में जो भी खर्चा वगैरह हो रहा है वो उसका विवरण कैसे रखना है, क्या रखना है, तो ये सब कुछ यहां पर जो है यह किया जा सकता है। तो पावर जो सुपरिटेंडेंस की है हाई कोर्ट की, वह सभी सबऑर्डिनेट कोर्ट पे और ट्रिब्यूनल्स पे है। वह उनसे उनके डॉक्यूमेंट्स, वह ले सकता है, उनके प्रोसीडिंग्स के लिए, उनके प्रैक्टिसेस के लिए वो रूल्स वहाँ पर बना सकता है, इशू कर सकता है। ये सब काम हाई कोर्ट का होता है। लेकिन एक चीज यहाँ पर समझने वाली चीज है, हाई कोर्ट का कोई भी ज्यूरिसडिक्शन वह आर्म फोर्सेस पर नहीं लागू होता है, सशस्त्र बलों के ऊपर ये काम का यहाँ पर होगा नहीं। तो ये यहाँ पर जो है समझने वाली चीज है। ये देखिए कहा गया है कि nothing in this, uh, article shall be deemed to confer on, uh, high court powers of superintendence over any court or tribunal constituted by or under any law related to the armed forces. तो एक चीज तो यहां पर यह भी आपको मालूम होनी चाहिए। अब आइए जो दूसरा चीज यहां पर जो समझना है इस पूरी चीज को, ये जो सुपरिटेंडेंस का पावर है ये केवल हाई कोर्ट के पास है, सुप्रीम कोर्ट के पास नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ये काम हाई कोर्ट या सबऑर्डिनेट कोर्ट के साथ नहीं कर सकता है। इसमें कहीं कोई डाउट नहीं है कि हमारे यहाँ एपेक्स कोर्ट सुप्रीम कोर्ट है, बाकी जो कोर्ट है उसके हायरार्की में उससे नीचे हैं, लेकिन जो एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल है सुप्रीम कोर्ट का वह एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल हाई कोर्ट या सबऑर्डिनेट कोर्ट पर नहीं है। सुप्रीम कोर्ट अपनी एडमिनिस्ट्रेटिव एक्टिविटीज को खुद रेगुलेट करता है, लेकिन हाई कोर्ट वह अपना भी देखता है और सबऑर्डिनेट कोर्ट का भी देखता है। ये दो अलग-अलग चीजें ध्यान में रखने वाली चीजें यहां पर हैं। दूसरी चीज कि यहां पर जो है, अब आइए आर्टिकल 228 की बात करते हैं, transfer of certain cases to high court. क्या है इसका मतलब पहले समझते हैं। If the high court is satisfied that a case pending in a court subordinate to involves a substantial question of law as to the interpretation of this constitution, the determination of which is necessary for the disposal of the case, it shall withdraw the case. अब ये क्या है यहां पर? तो पहली चीज है कि हमारे यहां इसको सुपरिटेंडेंस पावर आप कहिए, सुपरवाइजरी पावर कहिए। तो सुपरवाइजरी जो पावर होता है, सुपरविजन का पावर, ये हाई कोर्ट के दो तरीके के सुपरविजन होते हैं। सुपरी, अ, यहां पर सु-, वह सुपरवाइजर का काम करता है। एक होता है एडमिनिस्ट्रेटिव सुपरविजन और एक होता है जुडिशियल सुपरविजन। एक प्रशासनिक अधीक्षण और एक न्यायिक। अभी 227 में आप जो देख रहे थे वो प्रशासनिक अधीक्षण था, वहां की कार्रवाइयां कैसी होंगी, क्या होगा, ये सब जो है अकाउंट्स वगैरह सब कौन देखेगा? हाई कोर्ट। किसका? सबऑर्डिनेट कोर्ट और ट्रिब्यूनल्स का। ये एडमिनिस्ट्रेटिव जो है यहां पर सुपरवि-, सुपरवाइजरी पावर किसका है? हाई कोर्ट का है। और जुडिशियल सुपर, यहां पर जो सुपरवाइजर पावर है यहां पर वो क्या है?
वो ये है कि अगर हाई कोर्ट यह सेटिस्फाई होता है कि कोई केस जो सबऑर्डिनेट कोर्ट के पास पेंडिंग है उसमें कोई सबस्टेंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ ऐसा है जो कि इंटरप्रिटेशन ऑफ the constitution की डिमांड करता है, तो ऐसी स्थिति में उस सबऑर्डिनेट कोर्ट से उस केस को वो वापस विड्रॉ कर सकता है और either dispose of the case itself, या तो खुद उस मामले को वह डिस्पोज करेगा, निस्तारण करेगा, और या फिर determine the said question of law and return the case to the court from which the case has been so withdrawn together with a copy of its judgment on such question, and the said court shall on receipt through, uh, thereof proceed to dispose of the case in conformity with such a judgment. तो अगर कोई ऐसा मामला है जिसमें उसको लगता है कि जो विधि का कोई बहुत सबस्टेंशियल क्वेश्चन, कोई सारवान प्रश्न निहित है और संविधान की व्याख्या से जुड़ा हुआ है, तो ऐसी स्थिति में वह उस सबऑर्डिनेट कोर्ट अधीनस्थ न्यायालय में लंबित मामले को वापस ले सकता है, वापस लेकर वह खुद उसका निस्तारण कर सकता है, या फिर जिन प्रश्नों पर जो है, जो विधि के प्रश्न हैं, उनको वह स्पष्ट करके पुनः उस न्यायालय के पास, सबऑर्डिनेट कोर्ट के पास भेज दे कि भाई ये, ये जो हमने विधि के प्रश्न उठाए हैं इन्हीं के प्रकाश में तुमको डिसीजन देना। तो प्रशासनिक अधीक्षण की शक्ति भी है हाई कोर्ट के पास और न्यायिक अधीक्षण की शक्ति है, ये सुप्रीम कोर्ट के पास ये दोनों शक्तियाँ नहीं हैं जो हाई कोर्ट को अलग बनाती हैं, ये ध्यान रखने वाली बात है। अब आइए दूसरा यहां पर जो हम लोगों को देखना, दूसरा यहां पर आर्टिकल जो 235 है उसकी तरफ चलते हैं। आर्टिकल 235 भी इसी दिशा में एक बड़ा इंपॉर्टेंट सा आर्टिकल यहां पर है और वो देखिए क्या कहता है, कंट्रोल ओवर सबऑर्डिनेट कोर्ट। ये जो अभी हम एडमिनिस्ट्रेटिव और यहां पर, अ, जुडिशियल सुपरवाइजरी पावर की बात कर रहे थे ना, अब इसी को और थोड़ा और ज्यादा अच्छे से समझने की कोशिश कीजिए। हाई कोर्ट का सबऑर्डिनेट कोर्ट पर पूरा कंट्रोल होता है। The control over district courts and courts sub, uh, subordinate thereto including the posting and promotion of and the grant of leave to person belonging to the judicial service of a state and holding any post inferior to the post of district judge shall be vested in the high court. आ रही बात समझ में? यानी अधीनस्थ न्यायालयों में जो डिस्ट्रिक्ट जज से नीचे के जितने भी वहां पर न्यायाधीश हैं, जिला न्यायाधीश से निम्न स्तर के जितने भी न्यायाधीश हैं, उनकी पोस्टिंग, किस जिले में किस न्यायाधीश की पोस्टिंग होगी, उनका प्रमोशन, उनकी छुट्टियां, ये कौन डिसाइड करेगा? ये हाई कोर्ट डिसाइड करता है, ये ध्यान रखने वाली बात है। But nothing in this article shall be construed as taking away from any such person any right of appeal which he may have under the law regulating the condition of his service or as authorizing the High Court to deal with him otherwise than in accordance with the condition of his service prescribed under such law. यानी कि एक तो उच्च न्यायालय के द्वारा ही इनकी नियुक्ति, पदोन्नति, अवकाश का निर्धारण किया जाता है, लेकिन इसके लिए कुछ नियम कायदे होते हैं जिनका पालन उच्च न्यायालय करता है। यानी उच्च न्यायालय वो नियम खुद बना सकता है या संसद कानून के द्वारा उन उन चीजों को बना सकता। तो ये था हाई कोर्ट के बारे में कुछ बेसिक बेसिक फैक्ट्स फिगर जो आपको बिल्कुल क्लियरली मालूम होने चाहिए। तो एक रिट ज्यूरिसडिक्शन इनके पास अलग है, एक 227 के तहत सुपरिटेंडेंस का पावर, एक 228 के तहत जुडिशियल जो सुपरवाइजरी पावर है, एक 235 के तहत जो कंट्रोल है यहां पर सबऑर्डिनेट कोर्ट पर। ये आपको बिल्कुल रटी हुई चीजें होनी चाहिए। अब आइए जो नेक्स्ट हमारा हायरार्की में कोर्ट है जिसे हम सबऑर्डिनेट कोर्ट कहते हैं। हमने अभी सुप्रीम कोर्ट के बारे में पढ़ा, हमने अभी सबऑर्डिनेट हाई कोर्ट के बारे में पढ़ा। अब अगर हम सबऑर्डिनेट कोर्ट की बात करें तो अधीनस्थ न्यायालय जो हैं वो दिखते कैसे हैं, क्या काम करते हैं, ये हमें समझना है। अगर हम सबऑर्डिनेट कोर्ट की बात करें तो यहां पर सबऑर्डिनेट कोर्ट में दो तरीके के मामले आते हैं। पहला मामला आता है सिविल केसेस, जो सिविल मैटर होते हैं वो यहां पे आते हैं, और दूसरा मामला आता है जो क्रिमिनल केसेस होते हैं वो यहां पर आते हैं। सिविल और क्रिमिनल दोनों तरीके के मैटर वो यहां सबऑर्डिनेट कोर्ट में आते हैं। यहां पर जो सिविल मैटर जिस कोर्ट में आता है उसका नाम अलग रख दिया जाता है, उसे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट कहा जाता है। यह डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के रूप में काम करता है, यहां जिला न्यायालय के रूप में इसको बोला जाता है। और सेशन कोर्ट बोला जाता है उसे जो क्रिमिनल मैटर की हियरिंग यहां पर होती है, सत्र न्यायालय वहां पर बोला जाता है। सबसे बड़ी चीज यहां पर क्या है, न्यायाधीशों का एक हायरार्की यहां पर होता है। तो एक सबसे बड़ा जो जज होता है पूरे जिले का, उसे हम डिस्ट्रिक्ट जज कहते हैं। डिस्ट्रिक्ट जज जो होता है, जिसे आप जो है जिला न्यायाधीश कहते हैं, डीजे जिसे कहते हैं, जिला न्यायाधीश। इसकी खासियत क्या है कि जब यह सिविल मामलों की सुनवाई करता है तब यह डिस्ट्रिक्ट जज डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में यह जाता है, और यही जब क्रिमिनल मैटर की सुनवाई करता है तो सेशन जज के रूप में वहां पर काम करता है। यही व्यक्ति जो है, एक ही व्यक्ति वह डिस्ट्रिक्ट कोर्ट को भी प्रिसाइड करता है और सेशन कोर्ट को भी प्रिसाइड करता है। इसी को डिस्ट्रिक्ट जज भी बोलते हैं, इसको भी सत्र न्यायाधीश सेशन जज भी बोलते हैं।
अब इसके बाद पूरा एक टीम यहां पर क्रिमिनल और सिविल कोर्ट में बना हुआ है। जैसे एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज, यहां पर डिस्ट्रिक्ट जज होते हैं, फिर एडिशनल जो है डिस्ट्रिक्ट जज होते हैं, तो इस तरीके से। और अंतिम तक आते आते, जिसे एडीजे आप कहते हैं, और अंतिम तक जाते आते मुंसिफ होते हैं। मुंसिफ जो हैं सबसे निचला, ऐसे बहुत से पोस्ट होते हैं जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में होते हैं, जो सिविल मैटर की सुनवाई करते हैं। तो सिविल कोर्ट में सबसे लोअर जो यहां पोजीशन होती है न्यायाधीशों में, वो मुंसिफ होते हैं। इसी तरीके से यहां पर जो सेशन कोर्ट होता है, क्रिमिनल मैटर आते हैं, वहां पर भी एडिशनल जो है वो मामले देखने वाले होते हैं। यहां जुडिशियल मजिस्ट्रेट होते हैं, यहां सबसे निचले स्तर पर जुडिशियल मजिस्ट्रेट होते हैं। जुडिशियल मजिस्ट्रेट भी कई क्लास के होते हैं, class one judicial magistrate, class two judicial magistrate, class three judicial magistrate, ये सब होते हैं। यानी कुल मिलाकर मोटा मोटी समझने वाली बात है कि जो सबॉर्डिनेट कोर्ट है वहां पर एक डिस्ट्रिक्ट जज होते हैं, बाकी कुछ अदर जजेस यहां पर होते हैं, कुछ अदर जजेस होते हैं। इन्हीं दोनों चीजों को हमें यहां पर समझना और देखना है। इनके बारे में जो प्रोविजन किया गया है वो आर्टिकल 233 से स्टार्ट किया गया है। तो 233 देखिए ये है हमारा सबॉर्डिनेट कोर्ट। सबॉर्डिनेट कोर्ट के बारे में बताया गया है और इसमें पहले अपॉइंटमेंट ऑफ डिस्ट्रिक्ट जज, दो लोग हो गए, एक डिस्ट्रिक्ट जज हो गए, बाकी अदर जजेस हैं। तो पहले हम एक एक करके देखते हैं अगर डिस्ट्रिक्ट जज को अपॉइंट करना है तो कैसे किया जाएगा। तो आर्टिकल 233 कहता है appointment of persons to be and the posting and promotion of district जज in any state shall be made by the governor. यानी जिला न्यायाधीश के जो भी मामले हैं वो कौन देखेगा? गवर्नर। और जिला न्यायाधीश से नीचे के मामले कौन देखेगा? हाई कोर्ट। ध्यान रखने वाली चीज है। तो जिला न्यायाधीश जो हैं यहां पर, ये कंट्रोल की बात चल रही है, यहां पर इनका अपॉइंटमेंट और इनकी पोस्टिंग और प्रमोशन, तीन चीजें हैं, नियुक्ति और यहां पर जो पद जहां पर इनको भेजा जाता है और प्रोन्नति जो इनकी है डिस्ट्रिक्ट जज की, वह गवर्नर के द्वारा किया जाता है और इसके लिए वो कंसल्ट किस? हाई कोर्ट से। तो गवर्नर उच्च न्यायालय के परामर्श पर न्याय, जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति, वहां पर पदस्थापना और प्रोन्नति का कार्य करते हैं। अब सवाल है कि ये तो हो गए डिस्ट्रिक्ट जज, डिस्ट्रिक्ट जज कौन बनाया जाएगा, जिला न्यायाधीश कौन होगा? तो बोला गया है कि जिला न्यायाधीश वो व्यक्ति होगा, a person not already in the service of the union और स्टेट। पहली चीज है कि वह केंद्र या राज्य सरकार में कोई काम करने वाला व्यक्ति नहीं होना चाहिए। जिसे हम जिला न्यायाधीश बनाने जा रहे हैं वह केंद्र या राज्य में कोई काम करने वाला नहीं हो, रिजाइन देकर आए यहां पर।
Only be eligible to be appointed as district judge if he has been for not less than 7 years an advocate or a pleader and is recommended by the High Court for appointment. यानी किसी को भी जिला न्यायाधीश बनाया जा सकता है। बड़ा सिंपल सा तरीका है, 7 सालों तक वह अधिवक्ता या वह अभिवाचक रहा हो, 7 ईयर तक अगर वह जो है कोई अधिवक्ता रहा हो तो उसे क्या बनाया जा सकता है, उसे यहां पर वह जिला न्यायाधीश बनाया जा सकता। ये बड़ा इंपॉर्टेंट यहां पर समझने वाली बात। तो जिला न्यायाधीश की नियुक्ति उच्च न्यायालय के परामर्श पर राज्यपाल द्वारा किया जाता है। ऐसे व्यक्ति को बनाया जाता है जो कम से कम 7 साल, सालों तक एडवोकेट या प्लीडर के रूप में वह रहा। क्लियर है? अब सवाल है अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति यहां पर कैसे होती है। अन्य न्यायाधीश आर्टिकल 234, अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति जो है यहां आर्टिकल 234 में बोला गया है। क्या बोला गया है? Appointment of person other than district जजेस to the judicial service of a state shall be made by the governor of the state. Appointment की बात चल रही है, पोस्टिंग और प्रमोशन की बात नहीं चल रही है, ये ध्यान रखिएगा। यहां पर जिला न्यायाधीशों से अतिरिक्त अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति गवर्नर के द्वारा वह किया जाता है और इसके लिए वह कंसल्टेशन करता है with the state public service commission and with the high court. तो यहां पर दोनों से यह परामर्श, अन्य न्यायाधीशों की जो नियुक्ति होती है वह दोनों से परामर्श करता है, वह सबऑर्डिनेट कोर्ट से भी परामर्श करते हैं, सॉरी वह जो है हाई कोर्ट से भी परामर्श करते हैं राज्यपाल और राज्य लोक सेवा आयोग। तो अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति कैसे होती है? तो राज्य लोक सेवा आयोग इसके लिए एक एग्जाम कंडक्ट कराती है जिसे पीसीएस जे आप नाम जानते हैं। तो पीसीएस जे में जो लोग सेलेक्ट होते हैं, स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन उस नाम को वह गवर्नर के पास रिकमेंड करती है और गवर्नर, आ, साइन करके उन लोगों को रिक्रूट कर लेते हैं। तो ये एक पहला प्रोसेस है कि गवर्नर राज्य लोक सेवा आयोग की सलाह पर अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है सबऑर्डिनेट कोर्ट में। दूसरा, हाई कोर्ट से कैसे होता है कंसल्ट? तो आपको मालूम होगा कि 35 वर्ष की आयु तक तो स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन व जुडिशियल एग्जाम कंडक्ट कराती रहती। 35 साल के ऊपर आप देखे होंगे एक हायर जुडिशियल एग्जाम होता है, उच्च न्यायिक सेवा परीक्षा होता है। ये हायर जुडिशियल सर्विस एग्जाम जो है कौन कंडक्ट कराता है? हाई कोर्ट कराता है। और उसमें जो लोग सफल होते हैं उनको रिकमेंड गवर्नर को करता है कि उन्हें अदर जजेस के रूप में अपॉइंट किया जाए। तो कुल मिलाकर यहां पर सबऑर्डिनेट कोर्ट में डिस्ट्रिक्ट जज और अदर जजेस को कैसे अपॉइंट किया जाता है, यही हमारे लिए यहां से क्वेश्चन बनता है। बाकी यहां से और कोई क्वेश्चन आता नहीं।
इस साल जो चर्चा चल रहा है, जहाँ से क्वेश्चन बनने की पॉसिबिलिटी है, वो ये है कि ये जो सबऑर्डिनेट कोर्ट है ना, इनमें बड़े चेंजेस की मांग की जा रही है। कहा जा रहा है कि जो सबऑर्डिनेट कोर्ट है, यहाँ करप्शन का सेंटर बन चुके हैं। पीसीएस जे एग्जाम जो हैं वो बड़े लापरवाही के जरिए हो रहे हैं और ऐसे स्थिति में अगर हमें देश में वह एक यूनिफॉर्मिटी लेकर आनी है, हमें अच्छे जो हैं जजेस को लेकर आना है, हमें अपना गवर्नेंस मॉडल बेहतर करना है, तो जरूरत इस बात की है कि हम वह जो डिस्ट्रिक्ट जज है यानी जिला न्यायाधीश, उनका एग्जाम वह अलग से कंडक्ट कराएँ, पूरे देश में वो कराएँ। जैसे आईएएस आईपीएस होते हैं वैसे ही all India judicial service exam conduct कराए जाएँ और इनके जरिए सबऑर्डिनेट कोर्ट में डिस्ट्रिक्ट जजेस, केवल डिस्ट्रिक्ट जज की बात है, अदर जजेस की बात नहीं है, डिस्ट्रिक्ट जज जो हैं इनके अपॉइंटमेंट का जो है यह सिलेक्शन का प्रोसेस इनको बनाया जाए। अब सवाल यह है कि ऑल इंडिया सर्विस का मतलब क्या है कि जहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा रिक्रूट किया जाएगा और जो स्टेट के अंडर काम करते हैं। तो यहाँ पर आईएएस, आईपीएस, आईएफएस तीन है all India services, administrative service, police service और फॉरेस्ट सर्विस। ये तीन जो हैं अभी फिलहाल ऑल इंडिया सर्विसेज हैं। अब यहाँ पर यह डिमांड किया जा रहा है कि जुडिशियल सर्विस को भी वो ऑल इंडिया सर्विस के रूप में लाया जाए और पूरे देश के सभी जो है वह सबऑर्डिनेट कोर्ट के डिस्ट्रिक्ट जजों का एक एग्जाम कंडक्ट कराया जाए और उनकी ट्रेनिंग कराई जाए और इस तरीके से एक इंटीग्रिटी, एक यूनिफॉर्मिटी हमारे सिस्टम में लाई जाए। ये डिमांड किया जा रहा है। ये तो सही गलत मेंस का टॉपिक है, अलग से देखेंगे। फिलहाल इसको अगर करना है तो आर्टिकल 312 का सहारा लेना पड़ेगा। हमारे यहाँ पर जो है ये अगर करना है तो हमें 312 का सहारा लेना होगा। और आर्टिकल 312 कहता क्या है? If the Council of State has declared by resolution supported by not less than two-thirds of the members present and voting that it is necessary or expedient in the national interest to so to do. अगर राज्यसभा, ध्यान रखिएगा, यह संकल्प अपने जो है वह दो तिहाई सदस्यों उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से, यहाँ स्पेशल मेजॉरिटी नहीं है। स्पेशल मेजॉरिटी में क्या होता है, कुल सदस्यों का बहुमत और उपस्थित मत देने वालों का दो तिहाई बहुमत। यहाँ पर क्या है, simple, not less than two thirds of member present voting, उपस्थित और मत देने वालों के दो तिहाई बहुमत से अगर राज्यसभा एक संकल्प पारित कर दे कि यह राष्ट्रीय हित में बेहद जरूरी है तो पार्लियामेंट यानी ऑल इंडिया सर्विसेज को कौन क्रिएट करता है? पार्लियामेंट। राज्यसभा नहीं करती है, कभी कंफ्यूज मत होइएगा, वो तो केवल रेजोल्यूशन लेकर आती है। पार्लियामेंट में by law provide for the creation of one or more all India services. यहां पर बोला गया था एक या अधिक जो है अखिल भारतीय सेवाएं बनाई जा सकती हैं। फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस का प्रोविजन ऑलरेडी किया जा चुका है। बयालीसवें संविधान संशोधन में अखिल भारतीय न्यायिक सेवा की बात की गई है कि ऐसा संसद कानून के द्वारा कर सकता है। संविधान में तो बोल दिया गया है, लेकिन संसद ने कानून के द्वारा आज तक अखिल भारतीय न्यायिक सेवा का सृजन यहां पर नहीं किया है। तो ये इस तरीके से यहां पर होते। अब इन पर डिबेट है, डिबेट हम लोग आगे देखेंगे। कल हम लोग alternative dispute resolution ADR system के जो अलग-अलग मेथोडोलॉजी हैं वो देखेंगे और उनको ग्राम न्यायालय या लोक अदालतें या ट्रिब्यूनल्स वगैरह ये सब देखने के बाद फिर हम लोग जो इससे रिलेटेड डिबेट हैं उन डिबेट की तरफ चलेंगे। तो इससे रिलेटेड जो मैटर है वो अभी थोड़ी देर में उसको हम प्रोवाइड कराते हैं और आगे का भी मैटर वहां पर प्रोवाइड करा देते हैं, तो उनको उसके थ्रू आप रिवीजन करते हुए चलिएगा। कल मिलते हैं, thank you.